Hello and welcome everyone, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूं अच्छे होंगे। और हर बार की तरह इस बार भी आपको हम एक फैमिली पढ़ा के चले जाएंगे पी ब्लॉक का, ठीक है। I hope आप सब लोगों को मजा आ रहा होगा पी ब्लॉक पढ़ने में। जिसको जिसको मजा आ रहा है पहले हार्ट सेक्शन हार्ट बना दीजिए कमेंट सेक्शन में, ठीक है। और एज यूजुअल बच्चों, मैं आपके कमेंट्स को बहुत ज्यादा एंटरटेन नहीं कर पाऊंगा, यूट्यूब पे नहीं कर पाते हैं, उसके लिए पर्सनलाइज्ड क्लासेस लेनी पड़ती हैं। खैर, अभी हम आपको फ्री एजुकेशन दे रहे हैं यूट्यूब पे, और एक कोट के साथ हम स्टार्ट करते हैं अपना halogen family और oxygen family, ठीक है। हम वो गेम नहीं खेलते जिसमें जीतना फिक्स हो। ऐसे गेम खेलने का मजा क्या है जिसका रिजल्ट फिक्स हो कि हाँ यार हो जाएगा। हम वो गेम खेलते हैं जिसमें हारने का रिस्क हो, ठीक है। कहा जाता है ना कि काम वही करे जिसमें आपको लोगों ने कहा हो कि तुम नहीं कर सकते, उनको करके दिखाने का जो मजा है ना वो अल्टीमेट है, राइट। आपके भी रिलेटिव, घर वाले, इधर उधर बहुत सारे लोग टोन मारते होंगे आपको, अरे तुमसे थोड़ी होगा, तुमसे थोड़ी होगा, उसने तो सत्रह घंटे पढ़ा था, तुम तो साथ ही पढ़ते हो, है ना। उनको जवाब देने के लिए पढ़ना वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। जब लोग कहते हैं कि आप नहीं कर पाओगे और फिर आप करके दिखाओ तो फिर मजा आता है, ठीक है। तो हम वो गेम नहीं खेलते हैं जिसमें जीतना फिक्स हो, हम वो गेम खेलते हैं जिसमें हारने का रिस्क हो। खैर, स्टार्ट करते हैं इन्हीं बातों के साथ अपना सेशन, जिसमें आज हम कवर करने वाले हैं पी ब्लॉक का एक और फैमिली, यानी कि halogen family. ध्यान दें, पढ़ाने के लिए मैं तीन से चार घंटे में पूरा पी ब्लॉक पढ़ा देता, लेकिन आपके नंबर में नहीं बढ़वा सकता था। मैं बहुत महान बन के चला जाता, सर ने वन शॉट करा दिया, मजा आ गया। बट नंबर में तभी दिला पाऊंगा जब हर एक लाइन डेप्थ में जाके एक्सप्लेन करके पढ़ाया जाए। Are you ready for this P block class 12? हाँ जी भाई, स्टार्ट करते हैं अपना halogen family. अब हम उल्टा चल रहे हैं, आपको कार्बन थर्टीन पढ़ा दिया, फोर्टीन पढ़ा दिया, एटीन पढ़ा दिया, now we are going for sixteen, ठीक है। इसके बाद now we are going for seventeen, और फिर हम इसके बाद पढ़ेंगे बेटा ग्रुप सिक्सटीन। तो आज का जो हमारा ये डिस्कशन है वो सेवनटीन है, इसके बाद सिक्सटीन है, राइट। चलिए, कमेंट का जवाब नहीं दे पाएंगे, ऐसा ना समझिए कि सर रिकॉर्डेड है, मैं ऐसे थप्पड़ लगाऊंगा रिकॉर्डेड है रिकॉर्डेड है किसी ने बोला तो, ठीक है। आप ये लाइव है, आपको पढ़ना है, हाँ बशर्ते कि मेरा पूरा कंसंट्रेशन इधर है। चलिए भाई स्टार्ट करें कि सर आज हमें halogen family से स्टार्ट करना है। फटाफट से नाम बताओ halogen family में कौन कौन से एलिमेंट्स हैं, तो पता चला कि सर halogen family में fluorine, chlorine, bromine, iodine, astatine है। हाँ, अगर आप न्यू एनसीईआरटी को फॉलो करोगे तो वहां पे एक टेनेसीन भी है बच्चों। क्या है? टेनेसीन भी है। इसका नाम होता है बेटा टेनेसीन, टेनेसीन या टेनेसीन भी बोलते हैं इसको, ठीक है।
अच्छा सर, ये जो जितने भी ग्रुप 17 के एलिमेंट्स हैं ये तो हमें पता है। फिर कल बाहर आई आंटी, ठीक है, फिर कल बाहर आई आंटी टेनेसीन के लिए। <coughs> अच्छा सर, इन सबको हम इकलौते नाम से बुलाते हैं और उस इकलौते ना, का नाम है, उस इकलौते का नाम है बच्चे हैलोजन। उस इकलौते का नाम है हैलोजन। इस पूरे पूरे ग्रुप 17 को हम हैलोजन बोलते हैं। काहे? वाई? ऐसे कैसे मान ले? वीटी सर में केमिस्ट्री रटना मना है तो ऐसे कैसे मान ले? हेलो का मतलब होता है बच्चे सॉल्ट, हेलो का मतलब होता है सॉल्ट, और जेन का मतलब जनरेशन करने वाला, सॉल्ट प्रोड्यूस करने वाला। तो बेसिकली ये जो ग्रुप 17 है वो सॉल्ट प्रोड्यूसर है। <coughs> बेसिकली ये जो ग्रुप 17 है ये हैलोजन है, सॉल्ट जनरेशन करने वाले हैं, सॉल्ट प्रोड्यूसर करने वाले हैं। बच्चे बोलो आप समझ पा रहे हो? अब देखना जो हमारा फ्लोरीन है इसकी अकरेंस बताओ। ये जो हमारा फ्लोरीन है it occurs as, ये जो हमारा फ्लोरीन है ये तीन फॉर्म में एग्जिस्ट करता है पूरे नेचर में। एक है बेटा CaF2, fluorine पूरे नेचर में CaF2 के फॉर्म में पाया जाएगा। साथ में बच्चे Na3AlF6 important पूछा गया है कंपाउंड ऑलरेडी एग्जाम में। अच्छा सर एक और चीज, 3 times Ca2PO4 whole thrice dot CaF2, dot CaF2, ये क्या है? दिख रहा होगा, चमक रहा होगा डॉट CaF2 तक। अब देखो ये फ्लोरीन इस फॉर्म में मिलता है कैल्शियम के साथ, यहां एल्यूमिनियम के साथ और यहां पे कैल्शियम फास्फोरस के साथ। फ्लोरीन अकर्स एज, अब इसका नाम पूछा जाता है कि सर इसका नाम बताओ, वेरी इंपॉर्टेंट, फ्लोरस्पार बोलते हैं इसको, फ्लोरस्पार, ठीक है। मेटलर्जी में दोबारा आएगा, कोई मुझे बता पाएगा इसका नोमेनक्लेचर? तो यार इसका नोमेनक्लेचर है क्रायोलाइट, इसका नोमेनक्लेचर है आपका क्रायोलाइट Na3AlF6। अच्छा तीसरा, तो सर इस फैमिली को बोलते हैं एपेटाइट फैमिली। ध्यान दीजिए, इस फैमिली को बोलते हैं <clears throat> Ca3PO4 whole thrice dot CaX2, इसको हम एपेटाइट फैमिली बोलते हैं, ठीक है, हेलोपेटाइट बोलते हैं, एपेटाइट फैमिली बोलते हैं। अब इसमें X के जगह मैंने फ्लोरीन रख दिया तो this is known as fluorapatite family, fluorapatite, ठीक है। फ्लोरीन की एग्जिस्टेंस अब इन तीन फॉर्म में है। फ्लोरीन की एग्जिस्टेंस बच्चों अब इन तीन फॉर्म में है। एक सेकेंड, फ्लोरीन की एग्जिस्टेंस इन तीन फॉर्म में पाई जाती है नेचर में। अच्छा, लास्ट के हर ग्रुप में हमने देखा है कि लास्ट के दो जो हैं वो रेडियो एक्टिव है। लास्ट के जो टेनेसिन है ये भी रेडियो एक्टिव है, बट दोनों सेम है क्या? दोनों रेडियो एक्टिव नेचर के हैं तो दोनों का नेचर सेम होगा? ना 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 बच्चे, रेडियो एक्टिव नेचर है ये जो है ये सिंथेटिक रेडियो एक्टिव है। मतलब सिंथेटिक रेडियो एक्टिव का मतलब समझ पा रहे हो कि सर ये इंसानों ने बनाया है और ये नेचर ने बनाया है।
This is naturally occurring radioactive. और भाई साहब ये मैन मेड रेडियो एक्टिव है, ये सिंथेटिक रेडियो एक्टिव है। अगर दोस्ती पसंद आई हो तो फिर दोस्त बना लीजिएगा वीडियो में। अच्छा, तो सर फ्लोरीन की अकरेंस पढ़ ली, ये फॉर्मूला पूछा जाता है फ्लोरस्पार का, क्रायोलाइट ऑलरेडी पूछा जा चुका है, ये भी ऑलरेडी पूछा जा चुका है, ये अभी तक नहीं पूछा गया। हाँ जी, ये रेडियो एक्टिव नेचर पूछा जा चुका है लास्ट ईयर जेईई मेंस में। अच्छा, अब नीट में एक और सवाल पूछता है। अब हमने देख लिया फ्लोरीन की अकरेंस, क्लोरीन भी तो नेचर में मिलेगा, तो क्लोरीन का सबसे बड़ा कमेंट बताना, क्लोरीन का सबसे बड़ा, अ, सोर्स कौन सा मिलता है आपको डेली लाइफ में? क्लोरीन का डेली लाइफ में कौन सा सोर्स है? क्लोरीन कहां डेली लाइफ में आप खाते हो पीते हो? याद आ गया, नमक, सोडियम क्लोराइड। कुछ लोगों का जवाब तो ठीक आ रहा है, चलिए मैं आपके कमेंट भी देख लेता हूं। कुछ लोगों का जवाब तो बेटा ठीक आ रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है यहां तक, ठीक है ना। यहां मेरे सामने स्क्रीन होती है, उसमें आप देख पाते हैं। खैर, तो सर आपके पास फ्लोरस्पार, क्रायोलाइट, फ्लोरापेटाइट, क्लोरीन की भी तो अकरेंस बताओ, ऐसे क्यों नहीं बता पा रहे हैं? तो क्लोरीन मिलता है जो ड्राइड सी है ना, जब समुद्र सूख जाता है, समुद्र जब सूख जाएगा तो बच्चों क्या मिलेगा? समुद्र में खारा पानी, खारा पानी मतलब नमक है, समुद्र में नमक है। आपके टूथपेस्ट में नमक है या नहीं है? लेकिन समुद्र में नमक है। अब जब समुद्र सूख जाएगा तो बेटा नीचे क्या मिलेगा? Sodium chloride. समझ पा रहे हैं? तो वही है, क्लोरीन की अकरेंस भी हम नेक्स्ट पेज पे पढ़ लेते हैं। क्लोरीन की अकरेंस सी एच, क्लोरीन की बच्चे हम अकरेंस पढ़ लेते हैं एक सेकंड के अंदर अंदर, ठीक है। अच्छा, तब तक मैं क्लोरीन पढ़ा रहा हूं, फ्लोरीन का एक बार रिवीजन कर लो अपने मन में। सर तीन फॉर्म में है, फ्लोरस्पार, क्रायोलाइट और फ्लोरापेटाइट, रटवा देंगे। अच्छा, क्लोरीन अकर्स एज, तो सबसे पहले देखेंगे कि सर जो ड्राइड सी है, ड्राइड सी का मतलब समुद्र सूख चुका है, तो ड्राइड सी कंटेन्स दो चीजों कंटेन करता है। ड्राइड सी कंटेन्स पहला होता है sodium chloride NaCl, dried sea contains sodium chloride NaCl। अच्छा जी, ड्राइड सी दूसरा भी, ड्राइड सी के अंदर दो चीजें पाई जाती है। मैंने कोऑर्डिनेशन कंपाउंड में शायद कभी आपसे आपने पढ़ा हो तो याद होगा कि कार्नाइट भी एग्जिस्ट करता है, KCl dot MgCl2 dot six पानी, सिक्स वाटर, इसको हम कार्नालाइट बोलते हैं, कार्नालाइट। हाँ जी, कोऑर्डिनेशन कंपाउंड में बहुत डेप्थ में डिटेल में पढ़ा दूंगा और कोऑर्डिनेशन कंपाउंड ऐसा पढ़ा दूंगा एक सवाल गलत नहीं होगा आपसे। आइए, क्लोरीन अकर्स एज, तो बेटा क्लोरीन ड्राइड सी के उस, जब समुद्र सूख जाता है तो वहां जो मटेरियल्स मिलती हैं उसमें क्लोरीन है।
समझ पा रहे हैं? पहला पैराग्राफ आपका ग्रुप 17 का खत्म, उसमें क्या है? रेडियो एक्टिविटी के बारे में बताया है। दूसरा हैलोजन मतलब सॉल्ट प्रोड्यूसर होते हैं। तीसरा फ्लोरीन की अकरेंस, चौथा क्लोरीन की अकरेंस। बेटा अगला टॉपिक पे मूव करते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। कौन मेरा लाल बाल गोपाल है जो बता देगा इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के बारे में? अरे मेरे लाल, मेरे नीले, मेरे हरे बताओ। अरे गधो, मैंने बताया ना कि sir NH2 NP 1 to 6 is the general configuration. ये जनरल कॉन्फ़िगरेशन है किसका? सर p block का। लेकिन अगर मैं halogen family की बात करूं तो NH2 NP5 है ना। अगर मैं halogen family की बात करता हूं लल्ला मेरे NH2 NP5 होता है। हाँ जी सर, NH2 NP5 होता है। एक बात गौर से समझिएगा, यहां पे वैलेंस शेल में 7 इलेक्ट्रॉन है। There are 7 electron in valence shell, 7 electron in valence shell. <coughs> कई बच्चे चीख रहे हैं कमेंट में, कई बच्चे छाती पीट रहे हैं कि भाई साहब आपने इनर्ट गैस नहीं लिखा। अरे लल्ला, इनर्ट गैस लिखोगे तो वो आउटर नहीं कंप्लीट इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हो गया। अभी हम आउटर बोल रहे थे ना, ठीक है ना। इनर्ट गैस जो पहले वाला इनर्ट गैस NH2 NP5, खट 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 लिख डालो बेटा। Fluorine, chlorine, bromine, iodine, astatine और tennessine. Fluorine, chlorine, bromine, iodine और टेनेसिन का सिंबल जो होता है बेटा वो टीएस होता है, टेनेसिन, टीएस। बेटा ए बेटा, ये सेकंड पीरियड का है कि थर्ड पीरियड का? तो मेरा जो मुन्ना है वो सेकंड पीरियड का है, ये जो है थर्ड पीरियड का है। बच्चे ये फिफ्थ पीरियड हो गया, अरे सर ये सिक्स्थ पीरियड हो गया, ये सेवेंथ पीरियड हो गया। इसका सीधा मतलब आप समझ पा रहे होंगे कि सर यहां n equal to 2 है, यहां n equal to 3 है, यहां n equal to 4 है, n equal to 5 है, n equal to 6 and 7 है। जो ही पीरियड नंबर होता है वही तो वैल्यू ऑफ n है भाई। अच्छा, अब फ्लोरीन की बात करते हैं। इससे पहले वाला इनर्ट गैस NH2NP5, इससे पहले वाला इनर्ट गैस NH2NP5। इसी तरह क्लोरीन से पहले वाला इनर्ट गैस NH2NP5, भाई ब्रोमीन से पहले वाला इनर्ट गैस और NH2NP5। लेकिन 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 बेटा फोर्थ पीरियड आते ही रुक जाना चाहिए, हम रुक जाना नहीं। कौन सा गाना था यार, भूल गया मैं। तू कहीं जाना नहीं तू मुझे छोड़ के। खैर भाई फोर्थ पीरियड में रुक जाना है आपको, क्योंकि n minus one D आएगा, three D ten, four S two, four P five. Fourth period में डी ब्लॉक स्टार्ट हो जाता है। सर आयोडीन से पूछो तो हीलियम, नियन, आर्गन, क्रिप्टन। अरे लल्ला सर n minus one D आएगा, N S two N P five आएगा, five S two five P five आ जाएगा। नेक्स्ट आ जाएंगे एल्यूमिनियम में helium, neon, argon, krypton, xenon आ जाएगा। सर n minus one D आ जाएगा। ध्यान दीजिए जब हम सिक्स्थ पीरियड की बात करेंगे तो n minus two F भी आता है।
फोर्थ पीरियड में केवल डी ब्लॉक आता है यार, सिक्स्थ पीरियड में तो डी भी आता है, एफ भी आता है, और वही तो लिखा है N minus one D N minus two F. N S two N P five में कोई दिक्कत थोड़ी है, six S two six P five. Similar condition tennessine की बात करते हैं, helium neon argon krypton xenon radon. Sir यहां पे आ जाएगा N minus one D, N minus one D मतलब six D ten, N minus two F मतलब five F fourteen, N S two N P five का मतलब seven S two seven P five. एकदम सीरियस बढ़िया बात समझ में आ पा रही है आपको। ग्रुप नंबर 17 में सात वैलेंस इलेक्ट्रॉन है, N S two N P five configuration है, और आपके पास सेकेंड पीरियड से लेकर के सेवेंथ पीरियड तक बन गया। हर एक चीज टिप्स पे होगी कि हमने बोला था आपको ना, और होगा ना बेटा। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का लेक्चर आएगा, सात नौ बजे आएगा, आप पढ़ना, मजा आ जाएगा भाई, मजा आ जाएगा, मैं बता रहा हूं पहले। चलिए नेक्स्ट आपके पास मूव करते हैं। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के बाद एटॉमिक एंड आयनिक रेडियाई। आंख बंद करके पीरियोडिक टेबल के बाद कर सकते हो क्या सर? पूरा पूरा केमिस्ट्री का एटॉमिक आयनिक रेडियाई बता रखा हूं। डाउन the group जाओगे साइज बड़ा हो जाएगा। Fluorine chlorine bromine iodine astatine, fluorine chlorine bromine iodine astatine, एकदम ठीक है। फ्लोरीन क्लोरीन ब्रोमीन आयोडीन और बेटे एस्टाटाइन, बिल्कुल ठीक है क्या? This is the atomic radii. जैसे जैसे नीचे जाओगे साइज बड़ा होगा। नेक्स्ट पीरियड पे मूव, नेक्स्ट उस पे मूव कर जाते हैं, आयोनाइजेशन एनर्जी। मुझे बताओ कोई दिक्कत होगी? अब अगर मैं एक पीरियोडिक टेबल पढ़ा चुका हूं, आप लोग चिल्ला चोट मचा रहे थे सर पहले आप ग्रुप वो पढ़ाओ, पी ब्लॉक पढ़ाओ। अरे यार मैं टीचर हूं, मुझे पढ़ाने दो, आप तो पढ़ो। आयोनाइजेशन एनर्जी सर नीचे जाने पे साइज बड़ा होता है, आयोनाइजेशन एनर्जी कम होता है, क्योंकि ionization energy and size are inversely proportional. Ionization energy and the size are inversely proportional. नीचे जाने पे साइज बड़ा होगा, आयोनाइजेशन एनर्जी कम होगा। Fluorine chlorine bromine iodine and astatine, नीचे जाने पे साइज बड़ा होगा, आयोनाइजेशन एनर्जी कम होगा। नीचे जाने पे साइज बड़ा होगा, आयोनाइजेशन एनर्जी कम होगा। इलेक्ट्रॉन गेन इंथैल्पी सबसे ज्यादा और सबसे कम, लास्ट क्लास में कराया बच्चे। इलेक्ट्रॉन गेन इंथैल्पी कौन बताएगा? मेरा प्यारा न्यारा बच्चा कौन है? कमेंटवा भर दो बेटा, लाल लाल हो जाए। आइए हम पढ़ते हैं इलेक्ट्रॉन गेन इंथैल्पी के बारे में। अच्छा, हम ऐसा पीरियोडिक टेबल में पढ़ा है कि थर्ड पीरियड वालों का एफिनिटी ज्यादा होता है सेकंड पीरियड वालों से। थर्ड पीरियड का एफिनिटी ज्यादा होता है सेकंड पीरियड वालों से। थर्ड पीरियड वालों की एफिनिटी ज्यादा होती है सेकंड पीरियड वालों से। अरे लल्ला समझा था बात, कैमरा में घुस जाएंगे बदमाशी करोगे तो। कमेंट में खाली पढ़ाई की बात होनी चाहिए, समझ रहे हैं क्या?
बेटा। <laughs> आइए इलेक्ट्रॉन गेन इंथैल्पी की बात करते हैं कि भाई थर्ड पीरियड वालों की एफिनिटी ज्यादा होती है ना, थर्ड पीरियड की एफिनिटी ज्यादा होती है ना सेकंड पीरियड वालों से। अच्छा, तो इसका मतलब सीधा हो गया ना कि सर क्लोरीन की एफिनिटी ज्यादा होगी ना सेकंड पीरियड वालों से। Fluorine, chlorine, bromine, iodine and astatine की बात नहीं करेंगे, रेडियो एक्टिविटी की बात नहीं करेंगे। क्या हमने इलेक्ट्रॉन गेन इंथैल्पी हमने ये ऑलरेडी पढ़ा हुआ था, बिना टाइम वेस्ट किए हुए अगले उस पर मूव कर जाते। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क, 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 किरण बेटा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी पढ़ना है, जल्दी से बताइए, कल बता चुका हूं इसलिए इसमें एक्सप्लेनेशन नहीं दूंगा। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या है? बॉन्डेड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन को खींचना, शेयर्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन को खींचना। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या है? Attraction of shared pair of electron. Basically attraction ही तो है। अट्रैक्शन कहां होगा? जहां पे चार्ज पास में होगा। ए स्मॉल साइज, पास पास हैं हम, साथ साथ हैं, खींचेंगे बेटा। A small size more attraction, large size में न्यूक्लियस दूर हो गया, न्यूक्लियस दूर हो गया, अट्रैक्शन कम हो गया। Electronegativity, fluorine, chlorine, bromine, iodine, जैसे जैसे नीचे जाओगे साइज बड़ा होगा, न्यूक्लियस दूर होगा। जैसे जैसे नीचे जाओगे साइज बड़ा होगा, न्यूक्लियस दूर होगा और अट्रैक्शन कम होगा। ठीक है ना, साइज बड़ा होगा, इसका सीधा मतलब हुआ कि sir ji nucleus, uh, nucleus goes far, nucleus goes far, nucleus बेटा दूर चला जाता है। सो, जब दूरियां बढ़ जाती है तो भाई साहब प्यार मोहब्बत कम हो जाता है, सो अट्रैक्शन डिक्रीज हो जाता है। जब दूरियां बढ़ गई तो प्यार मोहब्बत कम हो गया, अट्रैक्शन कम हो गया। Attraction is electronegativity. Next portion is hydration enthalpy. अभी हाइड्रेशन एंथैल्पी पढ़ा देता हूं, इसके बाद दो क्वेश्चन करवाऊंगा हाइड्रेशन एंथैल्पी पे, और दोनों प्रीवियस ईयर में आ चुके हैं, नीट के प्रीवियस ईयर में आए हैं, समझिएगा 2018 में आए हैं, 2014 में आए हैं नीट में। हाइड्रेशन एंथैल्पी केमिकल बॉन्डिंग में पढ़ाया जाता है, hydration enthalpy is inversely proportional to size. Hydration enthalpy inversely proportional to size. अब सोचना, दिमाग में फिक्स करता हूं हाइड्रेशन एंथैल्पी। हाइड्रेशन का मतलब होता है पानी के साथ घुलना मिलना। चीनी जब पानी में मिलाते हो और शरबत जब पिलाते हो, जब कोई घर पे आती है या आता है, जब आपके घर पे कोई आती है आता है तो शरबत पिलाते हो, तो पानी में चीनी मिलाते हो, क्या है वो? चीनी का पानी में मिलना is hydration. ठीक है, सॉल्यूशन इन वाटर हाइड्रेशन। ठीक है, वेरी बेसिक कॉन्सेप्ट, पानी में घुलना is hydration. ठीक है, सॉल्युबिलिटी क्या होता है? किसी भी सॉल्वेंट में घुलना is solubility. Hydration water में घुलना, अगर हम सॉल्वेंट फिक्स करके वाटर कर दें तो वो है सॉल्युबिलिटी। चमका इधर इधर चमका, पानी में घुलना is hydration. अच्छा, तो जितना छोटा चीज होगा, ए स्मॉलर साइज जल्दी घुल जाएगा ना। अगर हम बड़ा चीज को घुलाना चाहे नहीं घुलेगा, हाइड्रेशन एनर्जी कम होगा। तो छोटा जो चीज है वो जल्दी घुल जाएगा, ए स्मॉल साइज ज्यादा हाइड्रेशन। लेकिन अगर बड़ा साइज ले लें जल्दी नहीं घुलेगा, कम हाइड्रेशन। हाँ सर। तो लल्ला जी अगर मैं आपसे पूछूँ साइज के इनवर्सली प्रोपोर्शनल, तो क्या अब ये आपके लिए बहुत बड़ी बात हो गई? बेटा small size more hydration energy, छोटा चीज जल्दी घुल जाएगा, बड़ा चीज नहीं घुल पाएगा। लल्ला आगे बढ़ जाते हैं। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी हाइड्रेशन के बाद ये इंटेक्स्ट क्वेश्चन है, जल्दी से करिए। अभी तक जो पढ़ा है उसके ऊपर एक इंटेक्स्ट क्वेश्चन एनसीईआरटी ने दिया। अब आप बताओ पूरे यूट्यूब पर एनसीईआरटी का हर एक लाइन, हर एक पैराग्राफ, हर एक टेबल, हर एक इंटेक्स्ट केवल sankalp पे कवर होगा और केवल आपके स्मार्टेस्ट वीटी सर पढ़ाएँगे वो। चलिए, और नंबर बेटा यहीं से आएगा, यहीं से आएगा क्योंकि एनसीईआरटी से क्वेश्चन आ रहा है, जेईई मेंस अभी पेपर चल रहा है। इतना आसान, जिसने एनसीईआरटी पढ़ा है लोग दुआएँ दे रहे हैं, जाके देखना। जो मेरे से पेड बैचेस में पढ़े हैं ना, जो मेरे लेक्चर्स देखे हैं ना, लोग दुआएँ दे रहे हैं, उसके पढ़ा करो आप। Halogen have maximum negative electron gain enthalpy in the respective period. Obviously halogens के पास सबसे ज्यादा negative electron gain enthalpy, negative electron gain enthalpy का मतलब अच्छी बात है, वो इलेक्ट्रॉन लेना चाहता है, ठीक है। In the periodic table why. अच्छा, कह रहा है कि जो हमारा ग्रुप 17 है, ठीक है ना, एफिनिटी, इसका इलेक्ट्रॉन एफिनिटी ज्यादा है, negative electron gain enthalpy, electron gain enthalpy का अपोजिट साइन। भाई कल मैंने लिखा है पीरियोडिक टेबल में, किसने किसने किया था कि electron affinity is equal to negative of electron, electron affinity is equal to negative of electron gain enthalpy, किसने पढ़ा था? तो negative electron gain enthalpy is affinity. Affinity मतलब प्यार इलेक्ट्रॉन के लिए, love for electron, affinity for electron. Electron affinity is highest for group 17, highest for group 17, why? ठीक है ना, इलेक्ट्रॉन एफिनिटी सबसे ज्यादा है ग्रुप 17 के लिए। पूछ रहा है ऐसा क्यों, why? Electron affinity is highest for group 17, why? और इलेक्ट्रॉन एफिनिटी क्या है? Minus of electron gain enthalpy. Electron affinity क्या है? Minus of electron gain enthalpy. Electron affinity क्या है? माइनस ऑफ इलेक्ट्रॉन, बोलो। हाँ अब सुनो सर, ग्रुप नंबर 17 उसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देखो, रीजन सुनो, बहुत प्यारा सा रीजन है सर। इसका रीजन होगा, इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन NS2 NP5।
अब मात्र एक इलेक्ट्रॉन चाहिए ताकि ये इनर्ट गैस बन जाए। भाई इसको एक इलेक्ट्रॉन में मिलते ही, जैसे इसमें एक इलेक्ट्रॉन हम ऐड करेंगे बन जाएगा NH2 NP6, भाई साहब हाईली स्टेबल बन जाएगा। तो क्यों इलेक्ट्रॉन एफिनिटी ज्यादा है, क्यों इलेक्ट्रॉन के लिए प्यार ज्यादा है, क्यों इलेक्ट्रॉन के लिए अट्रैक्शन ज्यादा है? काहे कि एक इलेक्ट्रॉन वहां लेते ही अरे इनर्ट गैस बन जाता है, हाईली स्टेबल हो जाता है। काहे एक इलेक्ट्रॉन लेते ही, एक इलेक्ट्रॉन गेन करते ही हाईली स्टेबल हो जाता है NH2 NP6। Halogens have maximum negative electron gain enthalpy. Electron affinity सबसे ज्यादा क्यों है? नेगेटिव इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी का मतलब इलेक्ट्रॉन एफिनिटी ज्यादा क्यों है? क्योंकि एक इलेक्ट्रॉन लेते ही हाईली स्टेबल बन रहा है, इसलिए एफिनिटी ज्यादा है। ओके, मान गए आपकी बात। नेक्स्ट क्वेश्चन पे फिजिकल प्रॉपर्टीज। लल्ला नेक्स्ट क्वेश्चन पे फिजिकल प्रॉपर्टीज पे मूव कर गए यार। नेक्स्ट क्वेश्चन मतलब फिजिकल प्रॉपर्टीज क्या है, आइए। तो सर फिजिकल प्रॉपर्टी जब हम करते हैं तो यहां आ जाते हैं कि sir F2Cl2 Br2 I2, fluorine इसी तरह तो होता है F2Cl2 Br2 I2। पहले मुझे बताओ सॉलिड है कौन, लिक्विड है कौन, गैस है कौन? इधर देखेंगे सब लोग, बिना रटे देखेंगे, रिएक्शन रटना मना है, केमिस्ट्री रटना मना है बाई वीटी सर। ध्यान दीजिए, प्रेम से सुनिएगा क्या बोल रहा हूं मैं। अरे सर जैसे जैसे नीचे जा रहे हो, ध्यान दीजिए, जैसे जैसे नीचे जा रहे हो van der Waals force of attraction बढ़ रहा है। ध्यान दीजिए मैं क्या बोल रहा हूं, van der Waals force of attraction की मैं बात कर रहा हूं। Van der Waals force of attraction is directly proportional to molecular weight. Van der Waals force of attraction is directly proportional to molecular weight. जैसे जैसे नीचे जा रहे हो मोलिक्यूलर वेट बढ़ रहा है। As we go down the group molecular weight बढ़ रहा है, van der Waals force of attraction बढ़ रहा है। ठीक, नीचे जाने पे मोलिक्यूलर वेट बढ़ रहा है, van der Waals force of attraction बढ़ रहा है। अब सुनो, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बढ़ रहा है बेटा, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन तब बढ़ेगा जब मॉलिक्यूल्स पास में हो। सॉलिड में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज्यादा होता है। नीचे जाने पे मोलिक्यूलर वेट बढ़ रहा है, हाँ sir. Van der Waals force of attraction बढ़ रहा है, हाँ सर। तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन सॉलिड में ज्यादा होता है क्योंकि मॉलिक्यूल्स पास पास होते हैं। तो इसका मतलब नीचे जाने पे फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बढ़ रहा है सॉलिड, और जैसे जैसे नीचे आएंगे बेटा फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कम होगा ये लिक्विड। जैसे जैसे नीचे जाएंगे फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कम होगा ये लिक्विड, और बाकी दोनों तो बेटा गैस थे, है और रहेंगे, ये भी गैस है और ये भी गैस है। हाँ जी, नीचे जाने पे मोलिक्यूलर वेट बढ़ रहा है, van der Waals force of attraction बढ़ रहा है। फोर्स ऑफ अट्रैक्शन सॉलिड में ज्यादा होता है, मॉलिक्यूल्स पास पास होते हैं। अच्छा, अब देखो कि सर कलर के बारे में भी बताया गया है आपको, कलर के बारे में भी पूछा गया है। सर सबसे पहले तो फिजिकल प्रॉपर्टीज में ये हो गया सॉलिड लिक्विड गैस। अब ये जो फ्लोरीन है एफ, ये येलो कलर का होता है, येलो येलो डर्टी फेलो, याद है, it is yellow है। और बेटा ये, ये येलो ही होता है बट थोड़ा सा इसमें ग्रीनिश कलर आ जाता है, it is greenish yellow. मजा आया सर, ये येलो है, ये ग्रीनिश येलो है। This bromine is B is R, that is red colour. This bromine is in red colour, this iodine is violet in colour. ये आयोडीन जो होता है बच्चे, ये वायलेट कलर का होता है। This iodine is violet in colour, violet colour. Yellow, greenish yellow, red, violet, हम ऐसे याद करके रखते थे। Yellow yellow dirty fellow chemistry में नहीं चलेगा, येलो येलो रेड वॉयलेट ये केमिस्ट्री में चल जाएगा और halogen family के कलर में चलेगा। येलो येलो रेड वॉयलेट, और कैसा येलो, दूसरा वाला येलो थोड़ा सा हरा है, तो येलो हरा येलो रेड वॉयलेट। चलिए नेक्स्ट, फिजिकल प्रॉपर्टीज आपकी होने के बाद अब बोला गया है कि सर ये halogen family कलर शो कर रहे हैं क्यों, why halogen family show colour, या फिर एसर्शन बन जाएगा halogen family शो कलर, और रीजन बन जाएगा जो हम भी बताने वाले हैं। Halogen family show colour because, क्यों, कोई रीजन बताएगा? Halogen family, बच्चों एक रीजन बताओ, halogen family shows colour, halogen family shows colour why? Sir इसका जो NH2NP5 है, आउटर इलेक्ट्रॉन एक्साइट हो जाता है। NH2NP5 outer electron excite होके हायर एनर्जी लेवल में चला जाता है, और जब भी इलेक्ट्रॉन का एक्साइटेशन डी एक्साइटेशन होता है, खट से कलर हो जाता है। केमिस्ट्री में 99% जगह कलर इसलिए शो होता है because of the excitation and de excitation of the electron. आ जाओ, halogen family shows colour because, halogen family shows colour because, halogen family because outer electron is excited, because outer electron is excited, outer electron आपका एक्साइट हो जाता है to higher energy level, outer electron is excited to higher energy level, क्योंकि आउटर इलेक्ट्रॉन एक्साइट होकर हायर एनर्जी लेवल में चला जाता है और हायर एनर्जी लेवल में चला जाएगा, जब वो नीचे आएगा तो कलर शो करेगा। अभी मैं डीडी ट्रांजिशन पढ़ाऊंगा कोऑर्डिनेशन कॉम्प्लेक्स में और डीएनएफ ब्लॉक दोनों जगह पे। तो फिजिकल प्रॉपर्टीज आपकी यहां तक निपट चुकी है। नेक्स्ट टॉपिक आता है फिजिकल प्रॉपर्टी के अंदर ही कि सर जब आप F2Cl2 Br2 I2 पढ़ चुके हैं, मुझे मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट बताइए। आप मुझे बताओ F2Cl2 Br2 I2 का, देखो रटवाऊंगा नहीं फिर से, एक भी चीज रटवाऊंगा नहीं, कैसे देखोगे? तो सर मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट जो होता है ना, MP and BP, that is simply because of the van der Waals. Sir melting और बॉइलिंग पॉइंट आप वैन डर वाल से देखते हो, और वैन डर वाल जो देखते हो वो मोलिक्यूलर वेट से देखते हो। तो नीचे जाओगे मोलिक्यूलर वेट बढ़ेगा, वैन डर वाल बढ़ेगा, मेल्टिंग बॉइलिंग पॉइंट बढ़ेगा। अरे चाचा समझ आया क्या?
एकदम बढ़िया सर, मजा आ गया सर। मेल्ट एकदम लॉजिक से चले, बेसिक्स क्लियर रखें, कुछ चीज रटना है ही नहीं ना। रिएक्शन रटना मना है बच्चों, केमिस्ट्री रटना मना है बच्चों। इधर डेंसिटी, तो सर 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 हमने पढ़ा है मास अपॉन वॉल्यूम। इसका सीधा मतलब है बच्चों मास बढ़ा दें तो डेंसिटी बढ़ेगा ना, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। चमका तो चमका तो सर डेंसिटी जैसे जैसे नीचे जाएँगे मास बढ़ेगा, और मास बढ़ेगा तो डेंसिटी भी बढ़ेगा। ओके, अब आ जाओ बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी, अब आ जाओ बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी। समझ में आ रहा है? तो एक बार चैट सेक्शन लाल हो जाए फटाफट से, एवरीबॉडी कम ऑन, जल्दी से लाल हो जाना चाहिए चैट सेक्शन। हाँ जी, बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी लल्ला। कई लोग तो इसी डिबेट में है सर लाइव एक ही रिकॉर्डेड है, और कई लोग इस रिकॉर्ड में है सर एक बात बताओ ऑर्गेनिक आप कहीं नहीं पढ़ा रहे हो। तीसरा डिबेट, कई लोग कह रहे हैं कि सर एक बात बताओ सर आ, उसका नंबर मिल सकता है क्या, तुम अपने इंस्टा आईडी दे दोगे क्या, तुम अपना टेलीग्राम दे दोगे क्या, इसी में चलता है। लल्ला मेरे, आपको ऑनलाइन में पता भी नहीं है कि जिससे आप बात कर रहे हो वो अनीता है कि अब्दुल है कि आ, कौन है, और जो लड़कियाँ हैं लल्ला मेरे वो राहुल है कि आ, कोई रीमा है, आपको नहीं पता है। तो इसलिए यहां ऑनलाइन में बस पढ़ाई अच्छी आपके हिसाब से होती है, बाकी पे भरोसा ना करें। चलिए अब बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी, मतलब बॉन्ड को तोड़ने में जो एनर्जी लग रही है उसकी बात कर रहे हैं। बॉन्ड को तोड़ने में जो एनर्जी लग रही है पहले हम उसकी बात करेंगे, ठीक है ना। बॉन्ड को तोड़ने में जो एनर्जी लग रही है हम उसकी बात करेंगे। देखो अब यहां पे ऑर्डर थोड़ा सा गड़बड़ हो जाएगा। ऑर्डर गड़बड़ ऐसा होगा, Cl2 का बॉन्ड एनर्जी सबसे ज्यादा, देन बच्चे आपके पास आएगा Br2 का, फिर आएगा F2 का और फिर आएगा I2 का। अब सुनो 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 गौर से सुनो, ये जो फ्लोरीन है, ओके दिस इज फ्लोरीन, ये दूसरा फ्लोरीन है, कुछ इस तरह से बॉन्ड बनाएगा, हाँ जी। लेकिन फ्लोरीन का स्मॉल साइज होने की वजह से लोन पेयर्स बच्चे पास में है, फ्लोरीन का स्मॉल साइज है देयरफॉर लोन पेयर्स पास में है, फ्लोरीन का स्मॉल साइज है देयरफॉर बच्चे लोन पेयर पास में है, और lone pair lone pair repulsion होता है। फ्लोरीन का स्मॉल साइज है देयरफॉर लोन पेयर पास में है और रिपल्सन ज्यादा है, ठीक है ना। फ्लोरीन का स्मॉल साइज है therefore lone pair lone pair repulsion है, रिपल्सन की वजह से lone pair lone pair repulsion की वजह से बॉन्ड हो गया कमजोर, और बॉन्ड हो गया कमजोर तो कम एनर्जी में टूटेगा।
भाई F2 में स्मॉल साइज है, स्मॉल साइज का मतलब लोन पेयर पास में आ गए। अब लोन पेयर पास में आ गए तो रिपल्सन करेंगे, रिपल्सन करेंगे तो खट से बेटा बॉन्ड वीक हो गया, बॉन्ड वीक हो गया तो कम एनर्जी में टूटेगा, इतना कम एनर्जी की तीसरे नंबर पर चली गई है। कौन हमारी ये ब्रोमीन जो है ये तीसरे नंबर पर चली गई है। फ्लोरीन की बात कर रहा था, येलो कलर की होती है यार, फ्लोरीन येलो कलर की होती है। क्लोरीन कल आना, क्लोरीन बेटा ग्रीनिश येलो कलर की होती है, ठीक है। ब्रोमीन रेड कलर की होती है, आयोडीन वायलेट कलर की होती है। अरे हाँ या ना बोलना पड़ेगा। अब कई बच्चे मेरे साथ पूछने आगे सर शॉर्ट ट्रिक बताओ यार, बातों ही बातों में शॉर्ट ट्रिक बन जाता है बी आर। ये खुद ही कह रहा है कि मैं लाल कलर का हूं भाई, ये ब्रोमीन खुद ही कह रहा है कि मैं रेड हूं। अच्छा, ब्रोमीन खुद ही कह रहा है कि मैं रेड हूं। अब जैसे याद करो ये जो आयोडीन है ये कह रहा है मैं वॉयलेट कलर का हूं। यार मेरे लिए तो बड़ा आसान था, आई, आई मतलब मैं, और मैं कौन हूं? We for विशाल। ध्यान दीजिए, आई मतलब आयोडीन, आयोडीन मैं कौन, आई मतलब मैं, आई मतलब मैं, मैं कौन हूं? Vishal. I V B R, I V B R से रेड क्लियर हो गया आई वी से। अच्छा, अब जो फ्लोरीन है yellow yellow dirty fellow, fluorine chlorine जो है ये बच्चे येलो येलो डर्टी फेलो, ये तो येलो है, और सर सर ये ग्रीन येलो है या ग्रीनिश येलो बोल दो, थोड़ा सा पीलापन उस, हरापन उसमें आ जाता है, ग्रीनिश येलो, ठीक है। बी आर में रेड are, और आई मतलब आई मतलब मैं, मैं कौन हूं? वी, वी मतलब विशाल, वी टी सर। आ ओके नाइस हो गया। तो सर बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी के बाद आगे मूव कर जाते हैं। एक इंटेक्स्ट क्वेश्चन है, मजेदार क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा, और यहां पे लिख लीजिएगा I am P important. ये आपके <laughs> आपके उसमें पूछा जा सकता है बच्चे। कौन मुझे बताएगा electron gain enthalpy of fluorine is less negative as compare to chlorine? अच्छा, कह रहा है कि क्लोरीन का इलेक्ट्रॉन एफिनिटी ज्यादा है as compare to fluorine. Chlorine का इलेक्ट्रॉन एफिनिटी बच्चे ज्यादा है एज कंपेयर टू फ्लोरीन। हाँ यार बात तो ठीक बोल रहे हो आप, थर्ड पीरियड की एफिनिटी ज्यादा है as compare to second period. फिर भी जो F2 है उस वो it is a stronger oxidizing agent. ऐसा क्यों? फ्लोरीन जो है वो स्ट्रॉन्गर ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, ऐसा क्यों भाई? तो देखो दो रीजन से होता है। ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कोई स्ट्रांग होगा वो वीक होगा, वो दो चीजों पे डिपेंड करता है। वो इस पे डिपेंड नहीं करता कि इलेक्ट्रॉन एफिनिटी क्या है क्या नहीं है। ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट दो चीजों पे डिपेंड करेगा। Why fluorine is a stronger oxidizing agent? Because पहला रीजन देखिए, पहला because पहला एक तो सर आसानी से टूट जाता है, तो भाई जब टूटेगा तभी तो रिएक्शन होगा, रिएक्शन होगा तभी तो पता चलेगा कि ऑक्सीडेशन रिडक्शन होगा। हाँ यार, ऑक्सीडेशन होने के लिए रिएक्शन तो होना पड़ेगा ना। हाँ बात ठीक कह रहा हूं। इसका मतलब पहला रीजन फ्लोरीन का लो बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी, जिसकी वजह से F2 टूट जाता है, टूटेगा इलेक्ट्रॉन फ्री होगा, रिएक्शन होगा।
Why oxidising nature ज्यादा है? क्योंकि ऑक्सीडाइजिंग नेचर तभी तो पता लगेगा जब रिएक्शन हो, और रिएक्शन तभी होगा ना जब इलेक्ट्रॉन फ्री हो, और इलेक्ट्रॉन कैसे फ्री होगा? जब बॉन्ड टूटेगा, और फ्लोरीन आसानी से बॉन्ड टूटता है। तो पहला रीजन है लो बॉन्ड डिसोसिएशन। अच्छा एक और सवाल पूछ लूं आपसे कि बॉन्ड डिसोसिएशन लो क्यों है? अरे फ्लोरीन का स्मॉल साइज है, लोन पेयर पास में आ गया, ह्यूज रिपल्सन, बॉन्ड वीक। अच्छा जी सर। दूसरा सर, जब भी आप किसी भी चीज का ऑक्सीडाइजिंग नेचर देखें, स्ट्रॉन्ग देखें, वीक देखें, oxidising nature depends on hydration energy, और फ्लोरीन का वेरी हाई हाइड्रेशन एनर्जी होता है, तो जिसका भी हाइड्रेशन एनर्जी ज्यादा है खट से वो ऑक्सीडाइज करता है। तो fluorine has fluorine has very high hydration energy, तो फ्लोरीन के पास बहुत ज्यादा अच्छा हाइड्रेशन एनर्जी हो जाता है। तो मजा आया क्या? Fluorine has very high hydration energy. Although बच्चे, ऑल्दो क्लोरीन के पास, although electron gain enthalpy of fluorine is less, although बच्चे इसका एफिनिटी कम है, लेकिन फिर भी इसका ऑक्सीडाइजिंग एजेंट ज्यादा है, क्योंकि ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के लिए रिएक्शन तो होना पड़ेगा, और रिएक्शन होने के लिए बॉन्ड टूटेगा, आसानी से टूट जाता है। और जब जब ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की बात करेंगे, hydration energy should be high, तब जाके कोई भी चीज ऑक्सीडाइजिंग और रिड्यूसिंग होता है। और फ्लोरीन का ऑक्सीडाइजिंग नेचर सबसे हाई है, पढ़ के आ चुके हैं, इंपॉर्टेंट लगा दीजिए, ये असर्शन है, ये रीजन है, बड़ा अच्छा। नेक्स्ट सवाल, इंटेक्स्ट सवाल है इसलिए आ सकता है। अब ये देख लो बच्चे, आसान से देख लो, आराम से, आराम से देख लो बच्चे, आराम से, ठीक है। अब आराम से देखोगे तो आपके सामने ये पूरा टेबल कवर हो चुका है। देखो ऊपर नंबर आप पता है, मास पता है, कॉन्फ़िगरेशन करा दिया, रेडियस करा दिया, ये भी करा दिया, आयनाइजेशन एंथैल्पी करा दिया, ये भी करा दिया, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी करा दिया, बॉइलिंग पॉइंट करा दिया, मेल्टिंग पॉइंट करा दिया, डेंसिटी करा दिया, bond length, bond dissociation energy, bond dissociation energy भी करा दिया, सब करा दिया। क्लियर बा? कोई दिक्कत नहीं है? समझ में आओ तो सब कुछ? हाँ, कैसन बा? केमिस्ट्री मजा होता ना? इनऑर्गेनिक अभी हमरा पढ़ावे के बा चैनल पर, तो इनऑर्गेनिक हम पढ़ाई अच्छा, ठीक बा। तो ऐसा नहीं है कि हम, हम ऑर्गेनिक ना पढ़ाई, ऑर्गेनिक पढ़ाई, लेकिन अभी जो दोसर सर आयल बना नो, ऊ पढ़ाई तरह के ऑर्गेनिक, समझ गया? भोजपुरी नहीं समझ आती है तो भोजपुरी ऐसा है कि भाई आपको इनऑर्गेनिक अभी मेरे जिम्मे है तो मैं आपको इनऑर्गेनिक करा रहा हूं, जब मेरे जिम्मे ऑर्गेनिक आएगी तो मैं ऑर्गेनिक भी कराऊंगा, लेकिन अभी फिलहाल चूंकि समय कम है इसलिए सर से ऑर्गेनिक पढ़ेंगे, बेस्ट टीचर है, ठीक है, is best. चलो नेक्स्ट आगे बढ़ जाते हैं। <coughs> केमिकल प्रॉपर्टीज में सबसे पहले बच्चा जी ऑक्सीडेशन स्टेट, ठीक है, सबसे पहले अभी हम ऑक्सीडेशन स्टेट की बच्चों बात करने वाले हैं। आइए, अब ऑक्सीडेशन स्टेट में यह है फ्लोरीन, यह है क्लोरीन, यह है ब्रोमीन और यह है आयोडीन। बाकी रेडियो एक्टिविटी की केमिकल रिएक्शंस नहीं पढ़नी है, सिलेबस में नहीं है। चलिए, दुनिया में चाहे कुछ भी हो जाए, फ्लोरीन केवल और केवल minus one oxidation state show करता है। दुनिया में केवल कुछ भी हो जाए फ्लोरीन माइनस वन शो करता है, एक्सेप्ट ऐसा कोई चीज नहीं है जिस जो आ, अपने सिद्धांतों पे बना रहता है, ठीक है। वो कह, कहा जाता है कि आप ईमानदार तभी तक हैं जब तक आपको बेईमानी करने का मौका ना मिला हो, ठीक है। अगर आप बेईमानी करने का मौका मिला और फिर भी ईमानदार रहे तो माना जाता है कि आप ईमानदार हैं, ठीक है। वरना दुनिया में हर इंसान चालाक है, अपनी स्वार्थ की चीजें देखता है। वैसे ही फ्लोरीन हमेशा माइनस वन देखता है, बट अगर मौका मिला except O F two, sorry except H O F, अगर मौका मिला तो फ्लोरीन बेटा प्लस वन बनाता है, but only and only in one H O F. Fluorine 99.99 जगह पे माइनस वन शो करता है, केवल एक जगह दुनिया में है एच ओ एफ। ये फ्लोरीन का ऑक्सो एसिड है, आगे जाके पढ़ना है, सेकंड लास्ट टॉपिक है, वहां पे प्लस वन शो करता है। क्लोरीन जो है वो minus one, plus one, plus three और प्लस फाइव शो करता है और प्लस सेवन भी शो करता है। फ्लोरीन, क्लोरीन जो है माइनस वन से प्लस सेवन, सारे ऑड ऑक्सीडेशन स्टेट। किसको किसको याद है जो फर्स्ट लेक्चर में पढ़ा था? सिमिलरली ब्रोमीन में भी minus one, plus one, plus three, plus five, plus seven, मजा ही आ गया क्या? सिमिलरली बच्चे आयोडीन में minus one, plus one, plus three, plus five, plus seven, तो सारे ऑड ऑक्सीडेशन स्टेट। और चूंकि इसको एक इलेक्ट्रॉन की रिक्वायरमेंट है इसलिए माइनस वन शो करेगा, चूंकि स्टेबल होने के लिए एक इलेक्ट्रॉन की रिक्वायरमेंट है इसलिए माइनस वन, उसके बाद बाकी प्लस सेवन तक सारे ऑक्सीडेशन स्टेट शो करेगा, ठीक है। अब मैं एक चीज बताना चाहता हूं, एक सेकेंड, अब मैं एक चीज बताना चाहता हूं, क्या हो रहा है, पूरा ही चल रहा है क्या? ला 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 ला, ये तो हिल नहीं रहा, पता नहीं, चलो ठीक है, नहीं हो रहा, चलो कोई बात नहीं, मैं इसको यहां पे कराता हूं, ठीक है ना, मैं इसको यहां पे कराता हूं, आ जाओ। जैसे मान लो मैं फ्लो, ए, फ्लोरीन की बात करता हूं, देखो तो क्या होगा, one S two, two S two, two P six, ठीक है ना, फ्लोरीन की जगह क्लोरीन कर लो, क्लोरीन तो two P six, three S two, three P five, ठीक है ना, यही होगा क्लोरीन का ऑक्सीडेशन स्टेट। अब देखो three S two, three P five, three S two बना देंगे और थ्री पी फाइव कुछ इस तरह से बना देंगे, this is three S two, three P five बच्चे कुछ इस तरह से होगा, तीन चार और पांच। यहां पे आप देख पा रहे होगे केवल एक माइनस वन शो कर रहा है, केवल एक अनपेयर्ड है माइनस वन। लेकिन यार आपको यह भी तो पता है कि सर थ्री एस है, थ्री पी है तो थ्री डी भी होगा, थ्री एस है, थ्री पी है तो थ्री डी भी होगा ना। तो सर एक इलेक्ट्रॉन ये डी वाले में एक्साइट करा दो, जब हम एक इलेक्ट्रॉन एक्साइट कराएंगे तो देखो यहां पे प्लस थ्री बन चुका है। माइनस वन क्यों शो कर रहा है? तीन एक इलेक्ट्रॉन खींचेगा तब जाके एनएसपी एनपी सिक्स बन जाएगा। यहां पे तीन इलेक्ट्रॉन लॉस करा सकता है। जब मैं दूसरा इलेक्ट्रॉन को एक्साइट कराऊं, जब मैं ये एनपी के सारे इलेक्ट्रॉन एक्साइट करा दूं, तो बच्चे याद करो यहां से इलेक्ट्रॉन एक्साइट हो चुका है, तो ये देखो प्लस फाइव हो चुका है।
अगर मैं एनएस के इलेक्ट्रॉन भी एक्साइट करा दूं बच्चे, अगर मैं एनएस के इलेक्ट्रॉन भी एक्साइट करा दूं तो कुछ इस तरह से हो रहा है। और ये देखिएगा, अरे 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 यहां पे प्लस सेवन हो चुका है, माइनस वन भी है, प्लस थ्री भी है, प्लस फाइव भी है, प्लस सेवन भी है, सारे ऑक्सीडेशन स्टेट शो कर रहा है। That's it, all oxidation states यहां पे शो हो रहे हैं केमिकल प्रॉपर्टीज में, ठीक है। Minus one first excited state में प्लस वन, दूसरे में प्लस थ्री, तीसरे में plus five and plus seven. चलिए मजा आ गया। नेक्स्ट, जैसे आप ये करोगे, नेक्स्ट आता है आपके पास रिएक्टिविटी ऑफ हैलोजन। आते हैं, अभी मैं देख लूं यहां तक कोई दिक्कत नहीं है। चलिए अब रिएक्टिविटी ऑफ हैलोजन की बात कर लेते हैं कि हैलोजन की रिएक्शन कैसे हुआ। देखो F2 Cl2 Br2 I2, रटवा दूं या बिना रटवाए बोलो? मैं कुछ भी नहीं रटवाता गधेड़ो, अब यहां क्यों बोल रहे हो कि रटवा दो या ना रटवाओ? आप तो आपको ऐसा बोलना चाहिए कि VT sir you are great, VT sir आप तो महान हो, आप तो रटवाते हो नहीं, तो ये भी हम रटेंगे नहीं। चलिए भाई बिना रटे समझते हैं। रिएक्टिविटी का मतलब कौन ज्यादा रिएक्शन देगा, राइट? ठीक है सर, रिएक्शन वो देगा जिसका इलेक्ट्रॉन फ्री हो पाए, जिसका बॉन्ड टूट पाए। अरे भाई बॉन्ड टूटेगा तभी तो इलेक्ट्रॉन फ्री होगा, तभी तो रिएक्शन होगा, क्योंकि रिएक्शन में इलेक्ट्रॉन आता है और इलेक्ट्रॉन कहां से आएगा? बॉन्ड टूट के। अब ध्यान दो, ये जो F2 है फ्लोरीन, ये इसका बॉन्ड वीक है ना, क्यों बॉन्ड वीक है? अरे सर अभी तो बताया था इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन रिपल्सन। हाँ यार साहब बात तो समझ में आ रहा है। अब बॉन्ड वीक है, खट्ट से टूट जाएगा, इलेक्ट्रॉन वहां फ्री हो जाएगा, रिएक्शन करा लेना। अरे यार ऐसे तो कभी समझा ही नहीं ना आपने, इनऑर्गेनिक को समझ समझ के तो पढ़ा ही नहीं आपने कभी। इसका मतलब फ्लोरीन का सबसे ज्यादा रिएक्टिविटी, फिर क्लोरीन, फिर ब्रोमीन, फिर आयोडीन, क्योंकि सबसे वीक बॉन्ड है, खट से टूट जाएगा और इलेक्ट्रॉन फ्री हो जाएगा, सबसे ज्यादा रिएक्शन देगा। राइट, मजा आ गया। F2 is सबसे ज्यादा रिएक्टिव और I2 फिर सो ऑन। अच्छा नाइस, यहां तक हो गया। फिर आते हैं ऑक्सीडाइजिंग नेचर पे, फिर आते हैं ऑक्सीडाइजिंग नेचर पे। अभी अभी थोड़ी देर पहले बताया था कि जो रिएक्शन करेगा तभी तो पता चलेगा कि ऑक्सीडाइज होगा कि रिड्यूस। अपने आप थोड़ी ना सपना आएगा अरे लल्ला ये देखो ऑक्सीडाइज हो गया। नहीं यार, केमिस्ट्री में हर चीज लॉजिकल है। आपको रिएक्शन होगा तभी तो पता चलेगा कि इलेक्ट्रॉन का लॉस कि इलेक्ट्रॉन का गेन। अगर इलेक्ट्रॉन का लॉस हो रहा है ऑक्सीडेशन, अगर इलेक्ट्रॉन का गेन हो रहा है रिडक्शन। हाँ, और इलेक्ट्रॉन का लॉस गेन कैसे पता चलेगा? जब कोई रिएक्शन करे। और कौन रिएक्शन ज्यादा कर रहा है? F2, अभी बताया। हाँ यार मजा आ गया सर, F2 की रिएक्शन ज्यादा तभी तो ऑक्सीडाइजिंग नेचर ज्यादा। F2Cl2 Br2 I2।
एक रीजन और, एक रीजन और दिया था सर, F2 का ऑक्सीडाइजिंग नेचर क्यों ज्यादा है? इन टेक्स्ट क्वेश्चन बताओ, F2 का ऑक्सीडाइजिंग नेचर क्यों ज्यादा है? पहला रीजन दो और दूसरा रीजन दो। F2 has higher oxidizing nature, F2 has higher oxidizing nature. क्यों भाई? F2 का ऑक्सीडाइजिंग नेचर सबसे ज्यादा है, ऐसा क्यों हुआ? F2 has higher oxidizing nature because पहला सर, because पहला सर, एक तो, एक तो, एक तो low bond dissociation energy, low bond energy लिख दो, low bond energy of F2। अच्छा सर, दूसरा हाई हाइड्रेशन, दूसरा high hydration of F2 of fluorine, high hydration of fluorine. बहुत ही बढ़िया सर, क्या गर्दा मचा दिया आपने, मजा ही आ गया। बिना रटे पहली बार halogen family समझ में आ रहा होगा। कोटा में 2 लाख डुबाए या कहीं आपने 40,000 डुबाए या कहीं आपने कुछ भी डुबा दिया, बेटा फ्री में पढ़ना था आपको, या मोस्ट एफोर्डेबल sankalp पे पढ़ना था, मोस्ट एफोर्डेबल, ठीक, विथ बेस्ट क्वालिटी। चलिए ऑक्सीडाइजिंग नेचर आपके पास हो गया है। अब, अब ऑक्सीड, अब फ्लोरीन सबसे ज्यादा ऑक्सीडाइजिंग है, halogen family में फ्लोरीन मोस्ट ऑक्सीडाइजिंग है। हाँ सर, फ्लोरीन सबसे ज्यादा ऑक्सीडाइजिंग है, बात समझ में आ गया। और आयोडीन सबसे लीस्ट ऑक्सीडाइजिंग है। हाँ सर, आयोडीन जो है वो लीस्ट ऑक्सीडाइजिंग है। मजा ही आ रहा है पढ़ने में तो। एक और बात बच्चे बिना रटे सुनिएगा, समय देना पड़ेगा बस। अब ये मोस्ट ऑक्सीडाइजिंग है, इसका मतलब ये अपने नीचे वाले को ऑक्सीडाइज कर देगा, हाँ या ना? F2 की रिएक्शन अगर हम कराते हैं और Cl2 की रिएक्शन हम कराते हैं, Br2 की रिएक्शन हम कराते हैं और I2 की रिएक्शन हम कराते हैं, ठीक है ना। एक स्टेटमेंट लिखा हुआ है कि F2 जो है ये सबसे ज्यादा ऑक्सीडाइजिंग है। दो सेकेंड, F2 जो है सर ये Cl2 को क्या, F2 को, F2 जो है वो अपने से नीचे वाले को, F2 सबसे ज्यादा ऑक्सीडाइजिंग है तो नीचे वाले को ऑक्सीडाइज कर देगा। F2 के रिएक्शन बच्चे अगर हम Br minus से कराएँ तो इसको भी ऑक्सीडाइज कर देगा। F2 सबसे ज्यादा ऑक्सीडाइजिंग है ना, तो ये अपने से नीचे वाले, अपने से कम ऑक्सीडाइजिंग को सबको ऑक्सीडाइज करा देगा। सिमिलरली Cl2 जो है अपने से कम वाले को ऑक्सीडाइज करा देगा। सिमिलरली बच्चे Cl2 जो है अपने से Br minus के बाद I minus अपने से कम वाले को ऑक्सीडाइज करा देगा। सिमिलरली बेटे जो Br2 जो है वो अपने से कम वाले को ऑक्सीडाइज करा देगा। हाँ या ना यार, जो, जो ज्यादा ऑक्सीडाइजिंग है वो अपने से कम वाले को तो ऑक्सीडाइज कर ही देगा। तो Cl minus से Cl2, Br minus को ऑक्सीडाइज करके जीरो में ले आए Br2, या माइनस वन से जीरो में आ गया I2, यहां माइनस वन से जीरो में आ गया Br2, यहां माइनस वन से जीरो में आ गया I2। अच्छा Br2 भी इसको कर देगा I2।
अब देखो ये सामने वाले को ऑक्सीडाइज कर दिया तो खुद रिड्यूस हो गया होगा, ये सामने वाले को ऑक्सीडाइज कर दिया तो एचएफ बन रहा है कि क्या बन रहा है बेटा? सीधा सीधा देखोगे एफ माइनस बनेगा। सर खुद रिड्यूस हो गया, सर जी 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 खुद रिड्यूस हो गया, तो मजा आ गया क्या? मजा आ गया क्या? यहां पे बहुत सुंदर सी बात आपको पता चली है कि ऑक्सीडाइजिंग नेचर ऑफ हैलोजन में this is most oxidising, this is least oxidising. ठीक, ये सबसे ज्यादा ऑक्सीडाइजिंग है, इसका मतलब बाकियों को पकड़ के रगड़ देगा, ऑक्सीडाइज करा देगा। फिर क्लोरीन अपने से नीचे वालों को ऑक्सीडाइज कर देगा, ब्रोमीन अपने से नीचे वालों को ऑक्सीडाइज करेगा, आयोडीन से नीचे कुछ है ही नहीं, ऑक्सीडाइज ही नहीं कर पाएगा। चमका कि नहीं चमका? आज तक ये रटे थे। और भैया जी 2017 का पेपर उठाइएगा नीट में तो जमजमा के पूछ दिया है, एकदम चमचम चमचम क्लियर हो रहा है क्या? सबको बढ़िया से क्लियर हो रहा है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। हाँ ना बोल रहे बाबा, हाँ ना बोल भाई कमेंट में, हाँ या ना बोलना पड़ेगा, ऐसे नहीं चलेगा। चलो बाबा आगे बढ़ जाते हैं। ऑक्सीडाइजिंग नेचर ऑफ हैलोजन हमने कर लिया, reaction with water, VVIP reaction आती है बच्चे, पेशेंसफुली आप लगा दो मोबाइल या लैपटॉप अलग रख दो, मोबाइल पेन रखो, ईयरफोन लगाओ और मस्त पढ़ते रहो, ठीक है ना, पढ़ते रहो, ठीक है। मन करेगा कि उठ जाएं, मन करेगा कि ना पढ़ें, मन करेगा कि अरे यार क्या हो रहा है ये, मेरे को पढ़ने मन नहीं लगता, मन करेगा छोड़ दें, डर लगेगा बार बार एग्जाम आ रहा है क्या होगा क्या होगा। पता है जब भी कुछ आपके साथ अच्छा होने वाला होता है तो नेचर कई तरह से डराता है, रोकने की कोशिश करता है, जो रुकता नहीं है ना वो निकल जाता है। विराट कोहली का बहुत इंपॉर्टेंट मैच चल रहा था और विराट कोहली के फादर की डेथ हो गई। खबर आया कि यार तुम्हारे फादर की डेथ हो गई, लेकिन वो समझ गया था कि नेचर मुझे रोकने की कोशिश कर रहा है। इतना बड़ा रुकावट नेचर किसको दे सकता है यार? किसी को नहीं। विराट कोहली उस रुकावट से रुका नहीं, उसने बोला कि मेरे पापा का सपना है यार कि मैं क्रिकेटर बनूं, अब वो नहीं है, शायद ऊपर से देखेंगे मैं क्रिकेटर तो तब बनूंगा जब मैं अपना काम करूंगा, और उन्होंने अपना काम किया, 80-90 रनों की पारी खेली और फिर अपने फ्यूनरल में गए थे, फादर के फ्यूनरल में। उस समय लोगों ने उनको बहुत बोला होगा क्या है, कैसा बेटा है, क्या है। आज समझ में आ रहा होगा कि हाँ उनके फादर को कितना प्राउड होगा यार। मेरे को कहने में आ, मतलब गूज़बम्प्स आ रहे हैं। सोच, थोड़ा फील करो इस कहानी को, हमारे आपके साथ हुआ होता तो क्या होता। हमारे आपके साथ नेचर बहुत कम चीजें दे, दे रहा है हमारे आपके साथ। मैंने तो बड़े झेले हैं, लेकिन हमारे आपके साथ मैं फिर बोल रहा हूं नेचर बहुत कम टेस्टिंग कर रहा है। जब भी आपका एग्जाम आएगा नींद ज्यादा आता है, ये नेचर टेस्टिंग है, लेकिन जो नींद को पछाड़ के आगे निकल गया वो सक्सेसफुल है।
जब भी एग्जाम पास आएगा, पढ़ने का मन नहीं लगता है, गुस्सा आता है, फ्रस्ट्रेशन आता है, टीचर्स को लगता है टीचर ने खराब कर दिया, मुझे लगता है बच्चों ने खराब कर दिया, किसी को लगेगा प्लेटफॉर्म खराब हो गया। लेकिन ध्यान दें, सिलेक्शन आपके अंदर है। कोई टीचर, कोई टी, आ, कोई प्लेटफॉर्म और कोई कोचिंग सिलेक्शन नहीं कराता है। नेचर आपको हर पुरजोर कोशिश करेगा कि आपको पीछे खींच लूं, लेकिन जो नेचर से जीत गया सिलेक्शन उसी का होता है, सक्सेसफुल वही है। समझ पा रहे हैं बात को? आपके साथ भी हो रहा होगा, ध्यान रखिएगा, आपकी जगह बहुत इंपॉर्टेंट जगह है, आपकी जगह हार्ट में है। हार्ट इधर है क्या? लेफ्ट, लेफ्ट इधर है, ठीक है। आपकी जगह हार्ट में, दिल में है, और हमारे दिल में बहुत कम लोगों को जगह मिलती है, उसमें से आप लोगों को। तो अपने आप को कभी छोटा ना मानिए, अपने आप को कभी कमजोर ना मानिए, ठीक है। हाँ, कोई नेचर से फेल हो जाता है, कोई नेचर से जीत जाता है। जो नेचर से जीता वो सेलेक्टेड, जो नेचर से नहीं जीता फिर हम अगले साल या कुछ और तैयारी करते हैं, ठीक है। खैर हम आगे बढ़ते हैं। रिएक्शन विथ वाटर अभी हम करने वाले हैं। रिएक्शन विथ वाटर, F2 की रिएक्शन विथ वाटर, Cl2 की रिएक्शन विथ वाटर, Br2 की रिएक्शन विथ वाटर, I2 की रिएक्शन विथ वाटर। ध्यान दीजिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट रिएक्शन हो गया ये। अब देखो बिना रटे कैसे आप करोगे, ध्यान तो दीजिए बेटा, ध्यान तो दीजिए, इधर खोपड़ी खोलने का समय आ गया। क्या ये मोस्ट ऑक्सीडाइजिंग है? अभी अभी तो पढ़ा था सर जी कि सर ये मोस्ट ऑक्सीडाइजिंग है, और अभी अभी तो हमने इसके बारे में पढ़ा था कि सर ये लीस्ट ऑक्सीडाइजिंग है। अभी अभी तो हमने पढ़ा था कि ये मोस्ट ऑक्सीडाइजिंग है, लीस्ट ऑक्सीडाइजिंग है। मोस्ट ऑक्सीडाइजिंग है, सबसे ज्यादा ऑक्सीडाइजिंग है, ये पानी के ऑक्सीजन को ऑक्सीडाइज कर दिया बेटा, O2 में कन्वर्ट कर दिया। देखो मोस्ट ऑक्सीडाइजिंग है, सामने वाले को खट से ऑक्सीडाइज कर दिया। सामने कौन था? ऑक्सीजन। और जब सामने वाले को ऑक्सीडाइज कर रहा है खुद रिड्यूस हो जाएगा, खुद बेटा H F F minus one में चला गया, खुद रिड्यूस हो गया। माइनस टू से जीरो करके ऑक्सीडाइज कर दिया, खुद रिड्यूस हो गया। लेकिन ध्यान दें Cl2 और Br2 ये मॉडरेट ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। Cl2 और Br2 बच्चे ये मॉडरेट ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है ना सर? हाँ सर, मॉडरेट ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, ध्यान दीजिए। इसका मतलब Cl2 और Br2 moderate oxidising agent है, इसका मतलब ये ऑक्सीडेशन भी देगा एंड रिडक्शन भी देगा। कुल मिला के डिस्प्रॉप रिएक्शन होगा। कुल मिला के बेटा HCl भी बनेगा और HOCl भी बनेगा, मतलब Cl minus one में भी आएगा रिड्यूस होके, प्लस वन में भी आएगा ऑक्सीडाइज होके। सिमिलरली HBr भी बनेगा और HOBr भी बनेगा, मतलब माइनस वन होके रिड्यूस भी होगा, प्लस वन होके ऑक्सीडाइज भी होगा। और I2 चूंकि लीस्ट रिएक्टिव है, ऑक्सीडाइज में नहीं होगा, रिएक्शन में नहीं देगा, ठीक है। जो सबसे ज्यादा ऑक्सीडाइजिंग है वो तो सामने वाले को ऑक्सीडाइज कर दिया, देखो बिना रटे कैसे रिएक्शन होता है। जो मॉडरेट टाइप का है, अच्छा ये लिस्ट है, तो मॉडरेट टाइप का वो ऑक्सीडाइज भी कर रहा है और रिड्यूस भी कर रहा है, वो ऑक्सीडाइज भी कर रहा है, वो रिड्यूस भी कर रहा है।
क्लियर हो गया। और I2 reaction नहीं करता है। हाउएवर, हाउएवर अगर इसका रिवर्स रिएक्शन रहे, मतलब यहां देखिएगा, हाउएवर अगर इसका रिवर्स रिएक्शन रहे HI plus O2, पहले वाले का रिवर्स रिएक्शन रहे तो ये बन जाता है I2 plus water. However if the reverse reaction is there then this, uh, फिर ये रिएक्शन लेता है। However this reverse reaction takes place, ठीक है ना। हाउएवर I2 के केस में रिवर्स रिएक्शन टेक्स प्लेस। यहां तक आपका पूरा एनसीईआरटी कवर है, ठीक है ना। चलो नेक्स्ट, ये फ्लोरीन की रिएक्शंस हो गई। अब थोड़ा ध्यान देना रे लल्ला, थोड़ा ध्यान दोगे क्या, इधर आओ। ये जो HCl और HBr है, ये जो HX है बेसिकली HX, और यहां देखो HOCl HOBr है, इसका मतलब ये HOX है। यहां HOX में हैलोजन प्लस वन में है और HX में हैलोजन माइनस वन में है। तो basically this is nothing but this is hydrohalic, this is nothing but this is hydrohalic. और HOX क्या है, this is नहीं हाइपोहेलस, हाइड्रोहेलिक तो नीचे वाला होगा, हाइपोहेलस एंड हाइड्रोहेलिक क्या हो गया, hypohalous acid. H, HX क्या है, this is nothing but this is hypohalous acid, और HOX क्या है, this is hydrohalic acid. HOX is nothing but this is hydrohalic acid. Hypohalous और हाइड्रोहेलिक बोलो क्लियर है क्या? HX and HOX में एकदम सिंपल से समझ आया, HX is hypohalous and HOX is hydrohalic. Hypohalous and hydrohalic कोई प्रॉब्लम मुसीबत की बात नहीं, आगे बढ़ सकते हैं। हाइपोहेलस और हाइड्रोहेलिक कोई मुसीबत प्रॉब्लम की बात नहीं है। आइए reaction with water, F2Cl2 Br2 I2 I2 normal reaction नहीं दे रहा, HI जो होगा रिवर्स रिएक्शन पॉसिबल है, ठीक है। हाइपोक्लोरस हाइपोब्रोमस, हाइड्रोक्लोरिक हाइड्रोब्रोमिक, एकदम सही, कोई मुसीबत नहीं, कोई पंगा नहीं। अगले उस पे मूव कर जाते हैं। Sir anomalous behaviour of fluorine बताओ रे, कौन कौन मुझे बताएगा एनोमेलस बिहेवियर ऑफ फ्लोरीन क्यों होता है? हर ग्रुप में पहला मेंबर नखरे शो करता है, डिफरेंट बिहेवियर शो करता है, हाँ या ना? यार कमेंट में केवल लाल दिखाओ, बाकी कुछ चीज पूछने पांचने की जरूरत नहीं है। एनोमेलस बिहेवियर ऑफ फ्लोरीन सबसे पहले क्या होगा बताओ sir? Anomalous behaviour of fluorine में हो जाएगा सर स्मॉल साइज होता है ना हाइड्रोजन का। अच्छा दूसरा सर अगर स्मॉल साइज होगा तो हाई इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, बिल्कुल सही है सर, जितना छोटा साइज है हाई इलेक्ट्रोनेगेटिविटी। अच्छा हाई इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है तो क्या ये हाई आयोनाइजेशन एनर्जी है? हाँ बिल्कुल, जितना छोटा होगा उतना ही आयोनाइजेशन एनर्जी ज्यादा लेगा, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा लेगा। A small size, high electronegativity, high hydration energy. तीसरा सर सेकेंड पीरियड का है, डी ऑर्बिटल तो हो ही नहीं सकता, तो यहां पे लिखो एब्सेंस ऑफ डी ऑर्बिटल।
एक और खास बात इसमें पता लग रही है यार, लो बॉन्ड एनर्जी, क्यों रिपल्सन हो रहा है? तो चौथा यह भी है कि low bond energy of F2, low bond energy of F2 because of electron electron repulsion, because of electron electron repulsion, क्योंकि because of electron electron repulsion, हाँ है ना, because of electron electron repulsion, हाँ है ना। बोलना पड़ेगा, समझ में आ रहा है तो बोलिए हाँ, जल्दी से। समझ में आ रहा है? अच्छा चैट सेक्शन पर लाल करो यार, मुझे लाल कलर बड़ा अच्छा लगता है। फटाफट से दिल ही दिल बनना चाहिए। कम ऑन एवरीबॉडी, जल्दी से यहां पे भर दो एकदम ला, लाल ही लाल कर दो। चलो आगे बढ़ो, लाल ही लाल कर दीजिए फटाफट से। ला, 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 ला। यार ये डिबेट तुम्हारा खत्म ही नहीं हो रहा क्या? ऑर्गेनिक या लाइव और रिकॉर्डेड है? रुक जाओ यार थोड़ा देर, थोड़ा देर रुक जाओ, टेंशन ना लो किसी बात की, है ना। किसी ने कहा कि अच्छा एक शायरी, शायरी तो मैंने आपको सुना, शुरुआत में ही सुना दिया था, शायरी मैंने बहुत शुरुआत में सुनाया था, शायरी यही तो सुनाया था कि, कि गुलाब देना इश्क नहीं है, कि गुलाब देना इश्क नहीं है, गुलाब की तरह रखना इश्क है मेरे भाई। किसी को गुलाब देना इश्क नहीं है, गुलाब की तरह रखना इश्क है। खैर चलिए, एनोमलस बिहेवियर। अच्छा एक और चीज, फ्लोरीन की खास बात यह भी है कि फ्लोरीन एक इकलौता है, फ्लोरीन एक इकलौता है जो हाई, अ, वो एच ओ एफ बनाता है। Fluorine only forms only one, fluorine forms only one oxo acid, fluorine forms only one oxo acid, और वो क्या है? H O F. Fluorine forms only one oxo acid, that is H O F. Fluorine form only one oxo acid, that is H O F. Oxygen यहां पे माइनस टू, हाइड्रोजन और फ्लोरीन यहां पे माइनस प्लस वन प्लस वन में होता है, एच ओ एफ। ठीक है, अब इसका नाम बता दो, नाम कौन बताएगा मुझे जल्दी से? क्या इसका नाम अभी अभी देखा था हमने, हाइड्रोहेलिक। क्या देखा था? हाइड्रोहेलिक, हाइड्रोहेलिक एसिड, बिल्कुल सही है। तो this is hydrofluoric acid, H O F is hydro, F L U O R I C, hydrofluoric acid, एकदम सही, समझदार, मजे आ रहा है। Fluorine forms only one oxo acid H O F, this is hydrofluoric acid. मजा आ चुका है, आगे बढ़ जाते हैं। बहुत ही शानदार, जानदार और जबरदस्त एनोमेलस बिहेवियर ऑफ फ्लोरीन। अब आते हैं कि सर ये जो फ्लोरीन और ये जो halogen family है ये हाइड्रोजन से रिएक्शन करके क्या बनाते हैं। आइए, नेक्स्ट, क्यों है एनोमेलस बिहेवियर शो कर रहा है पता लग गया। दूसरा, अब दो हैं और कि एक हाइड्रोजन हैलाइड्स बनते हैं और इसको हाइड्रोक्लोरिक एसिड हाइड्रोब्रोमिक एसिड बोलते हैं, और तीसरा स्टेबिलिटी वगैरह आ जाएगा। नेक्स्ट पीपीटी पे आइए। अब देखते हैं कि when halogen, when X2 reacts with, X2 का मतलब पूरा आ गया, when X2 reacts with hydrogen क्या बनेगा बताओ? When X2 reacts with hydrogen it forms HX, ठीक है ना। HX में जैसे मान लीजिए F2 react करेगा तो HF, Br2 react, react करेगा तो HBr, पहले आ जाएगा HCl, फिर आ जाएगा Br2 react करके HBr, और फिर I2 react करके HI, ठीक है ना। HX को बोलते हैं बेटा हाई HX, ठीक है ना, हाइड्रोजन क्लोराइड, तो hydrogen halide, it forms HX यानी कि हाइड्रोजन हैलाइड बोलते हैं हम इसको, ठीक है ना। इसको हम हाइड्रोजन फ्लोराइड बोलेंगे, हाइड्रोजन फ्लोराइड। अगले वाले को बेटे हाइड्रोजन क्लोराइड, अगले वाले को बच्चे हाइड्रोजन ब्रोमाइड, और अगले वाले को बच्चे हाइड्रोजन आयोडाइड। लेकिन एक सवाल मेरे मन में फिर जग गया है, एक सवाल बच्चे मन में पता क्या जगा है यार, एक सवाल जगा है कि HF, HCl, HBr, HI, कई बार आपने HCl को हाइड्रोक्लोरिक एसिड भी तो देखा होगा, कई बार आपने HCl को हाइड्रोक्लोरिक एसिड भी तो देखा, HCl is hydrochloric acid, तो कौन सही है, हाइड्रोजन क्लोराइड सही है कि हाइड्रोक्लोरिक एसिड सही है, बता दो, ये एनसीईआरटी में दिया है। कई बार बच्चे HBr को आप हाइड्रोब्रोमिक एसिड देखे होंगे, हाइड्रोब्रोमिक एसिड कौन सा सही है, पीछे वाला कि आगे वाला? इसको हम हाइड्रोआयोडिक एसिड भी बोलेंगे, कौन सा सही है, पहले वाला कि बाद वाला? इसमें हाइड्रोफ्लोरिक एसिड बोलेंगे, कौन सा सही है, पहले वाला कि बाद वाला? हाइड्रोफ्लोरिक एसिड कौन सा सही है, पहले वाला कि बाद वाला? आओ अब देखो, ये जो हाइड्रोजन हैलाइड है बच्चों, ये जो हाइड्रोजन हैलाइड है, जब इसकी रिएक्शन आप वाटर से कराओगे, जब इसकी रिएक्शन आप वाटर से कराओगे, रिएक्शन विथ वाटर, जब इसकी रिएक्शन विथ वाटर कराओगे, जब HX की रिएक्शन वाटर से कराओगे तो जो बनता है वो H fluoric acid बनता है। जैसे HF ही रहेगा बट एक्वस सॉल्यूशन, HCl ही रहेगा बट एक्वस सॉल्यूशन, HBr ही रहेगा बट एक्वस सॉल्यूशन में, HI ही रहेगा बट एक्वस सॉल्यूशन में। एक्वस सॉल्यूशन में उसको एसिड बोलते हैं और हाइड्रोजन फ्लोराइड का बोलते हैं जब सारे गैस स्टेट में हो। बात समझ में आया? दोनों सेम मॉलिक्यूल है, बस सॉल्वेंट का डिफरेंस है। अगर हाइड्रोजन फ्लोराइड गैस लिखा है तो फिर सही है, अगर एक्वस लिखा है तो एसिड होगा। जब हम हाइड्रोजन हैलाइड को पानी में मिला देते हैं तो आपके पास हाइड्रोहैलिक एसिड बनता है। जब हम हाइड्रोजन हैलाइड को पानी में मिला देते हैं तो हाइड्रोहैलिक एसिड बनता है। Hydrogen fluoride, hydrogen chloride, hydrogen bromide, hydrogen iodide, ठीक है, बनेगा क्या? Hydrofluoric acid, hydrobromic acid, hydroiodic acid, hydrochloric acid. ठीक, यहां तक भी सब संपन्न है, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। बस लास्ट में आ जाते हैं एसिडिक स्ट्रेंथ कौन कौन मेरा प्यारा बच्चा है जो बताएगा एच एफ, एच सी एल, लल्ला एच बी आर, लल्ला एच आई, कौन है एसिड ज्यादा? सिमिलरली स्टेबिलिटी की भी बात पूछ लेंगे, H F, H C L, H B R, H I, कौन है ज्यादा स्टेबल? मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट में तो मेल्टिंग पॉइंट बॉइलिंग पॉइंट अभी अलग से लिखेंगे क्योंकि उसमें उल्टा थोड़ा सा ऑर्डर है। आओ भाई, एसिडिक स्ट्रेंथ की हम बात कर लें तो बड़ा सिंपल हो जाएगा ना कि जो हाइड्रोजन रिलीज करेगा वो ज्यादा एसिड, जो जल्दी हाइड्रोजन रिलीज करेगा वो ज्यादा एसिड। तो वीक बॉन्ड है ना वो, हाँ अगर वीक बॉन्ड है तो जल्दी से टूट जाएगा और हाइड्रोजन रिलीज कर देगा। बोलो हाँ या ना, यही ज्यादा एसिड है। लेकिन ये तो स्ट्रांग बॉन्ड है। अब ये चूंकि सर स्मॉल साइज है तो ये स्ट्रांग बॉन्ड है, अगर ये स्ट्रांग बॉन्ड है तो हाइड्रोजन रिलीज ही नहीं करेगा तो एसिड ही नहीं हुआ। वो वीक बॉन्ड है, हाइड्रोजन रिलीज करेगा, एसिड ज्यादा है। ये स्ट्रांग बॉन्ड है, टूटेगा नहीं, हाइड्रोजन रिलीज नहीं करेगा तो एसिड कमजोर हो गया। अच्छा, similarly sir a small size good overlap a strong bond, big size weak overlap weak bond. अब स्टेबल कौन होता है? जिसका बॉन्ड मजबूत हो, जो नहीं टूटे वही तो स्टेबल है, जो टूटेगा नहीं वही तो स्टेबल है। बेटा स्टेबल रिलेशन किसका होता है? जो ब्रेकअप ना हो पाए, जिनका ब्रेकअप नहीं हो रहा है, जो वीक नहीं है, जो स्ट्रांग है। अरे नीचे वाले पे आओ, मेल्टिंग पॉइंट बॉइलिंग पॉइंट पे, नीचे वाले पे आओ मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट पे। बच्चे मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट बड़ा आसान देखना है सर। वैसे तो एच आई सबसे ज्यादा होगा, अगेन मॉलिक्यूलर वेट बढ़ेगा, वंडरवाल बढ़ेगा, melting boiling point. Molecular weight बढ़ेगा, वंडरवाल बढ़ेगा, मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट कुछ इस तरह से आ जाएगा। लेकिन बीच में एचएफ का आना जरूरी हो जाएगा क्योंकि सर एचएफ में तो एच बॉन्ड होता है ना भाई, क्योंकि सर एचएफ में एच बॉन्ड होता है ना, हाँ है ना, एचएफ में एच बॉन्ड होता है और एच बॉन्ड है, आगे बढ़ जाते हैं। बॉइलिंग पॉइंट में एचएफ सबसे ज्यादा है, देन आपके पास आएगा एचसीएल, देन आएगा आपके पास एचबीआर एंड देन आपके पास आएगा एचआई। बोलो हाँ है ना, HF, HCL, HBr, HI. यार एचएफ में ध्यान दीजिएगा एच बॉन्ड है इसलिए उसका मेल्टिंग पॉइंट हमने, लेकिन बॉइलिंग पॉइंट अगर आप देख, अच्छा अगेन एचएफ का ये सबसे ज्यादा हो जाएगा, आइए एचएफ का सबसे ज्यादा बॉइलिंग पॉइंट है, why? Because of the H bond. And बाकी सब वंडरवाल से देखेंगे HI, then HBr and then HCl। बोलो क्लियर है यहां तक कि नहीं क्लियर है? एसिडिक स्ट्रेंथ देख चुके हैं, जल्दी से कमेंट में बताइए इज इट क्लियर और नॉट क्लियर? हाँ या ना बोलना पड़ेगा। मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट। अच्छा इसके आगे आप इंपॉर्टेंट लिख लीजिए क्योंकि एनसीईआरटी से क्वेश्चन आना है और छुपा के आना है तो ये सब क्वेश्चंस बहुत अच्छे से बनते हैं। और ये पूरा उधर लिखा हुआ है, कोई टेबल में नहीं लिखा जाके, कोई कहीं एकदम लाइंस के बीच में घुसा घुसा के लिखा हुआ है, ठीक है। तो हाइड्रोजन के कंपाउंड्स, हेलोजन के जो कंपाउंड्स हैं उनका मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट इंपॉर्टेंट हो जाते हैं क्योंकि एच बॉन्ड है, यहां भी एच बॉन्ड की वजह से।
ठीक हो गया, समझ में आ गया। चलिए अब क्यों क्या कैसे ये थोड़ी देर बाद, पहले हम पढ़ते हैं रिएक्शन विथ ऑक्सीजन। और मैं पढ़ाने से पहले मैं बता देता हूं बच्चे कि सर इसको रटना पड़ेगा। पढ़ाने से पहले मैं बता देता हूं कि इसको रटना पड़ेगा। अगर मैं फ्लोरीन की रिएक्शन ऑक्सीजन से करा रहा हूं तो क्या क्या बनेगा, सिमिलरली क्लोरीन की रिएक्शन मैं O2 से करा रहा हूं तो क्या क्या बनेगा। और रटने का तरीका बता देता हूं भाई, ये रटना पड़ेगा, सो सॉरी। और आप लोग रट लोगे हां या ना बोलो, पहले रट लोगे हां या ना। अब एक शॉर्ट ट्रिक है इसका, अब एक शॉर्ट ट्रिक है, ध्यान दीजिए। एक शॉर्ट ट्रिक ये है, और ये क्वेश्चन ये वाला पूछा गया है, बाकियों के लिए शॉर्ट ट्रिक है, ठीक है। शॉर्ट ट्रिक है 1467, इसके लिए बेटा 1, 4, 6, 7, यहां पे बनेगा 1, 4, 6 और यहां पे बनेगा 4, 5, 7, ये तीनों बन रहे हैं। ध्यान दीजिएगा मैं क्या बोल रहा हूं आपको। F2 की O2 के साथ रिएक्शन, Cl2 की O2 के साथ रिएक्शन, Br2 की O2 के साथ रिएक्शन और I2 की O2 के साथ रिएक्शन। अब मैंने क्या बोला ध्यान दीजिए, ये वाला ऑलरेडी PYQ का पार्ट है और मैं बताऊंगा क्वेश्चन अभी, एक सेकंड यार, ये तार जो है ना, उलझन, मोह मोह के धागे ये उंगलियों में जा उलझे, ऐसे ही है क्या? मोह मोह के धागे, हाँ कुछ ऐसा ही है, यूं मोह मोह के धागे उंगलियों में जा उलझे, शायद ये मेरे पैरों में उलझ रहे हैं। खैर F2 plus O2 जो है सर बनाता है आपके पास OF2। अच्छा इससे पहले कोई भी कंपाउंड ऑक्सीजन से रिएक्शन करने के बाद क्या बन रहा है, मतलब ऑक्सीजन से रिएक्ट करने के बाद जो कंपाउंड बन रहा है उसको बोलते क्या है? ऑक्सीजन से रिएक्शन करने के बाद ऑलवेज फॉर्म ऑक्साइड। पहली बात तो कि सर ये सबसे पहले ऑक्साइड बनाता है, ऑलवेज फॉर्म ऑक्साइड। और क्या बनाता है सर, ये OF2 and O2F2 के बारे में बनाता है, OF2 and O2F2 के बारे में बना रहा है। फ्लोरीन बेटा हमेशा यहां माइनस वन में है, fluorine is always in minus one, fluorine is always in minus one. मैं oxygen family में पढ़ाऊंगा, ऑक्सीजन यहां पे प्लस टू में है और ऑक्सीजन यहां पे प्लस वन में है। O2F2 oxygen plus one में कैसे है? परऑक्साइड टाइप का नेचर है। चलिए बहुत अच्छा। लेकिन अब इस कंपाउंड के बारे में बोला गया है कि सर ये जो OF2 और O2F2 है ये क्या है, ऑक्साइड या फ्लोराइड? ध्यान दीजिए, मैं क्या बोलता हूं, H2O ये ऑक्साइड है कि क्या है? मैं क्या बोल रहा हूं, N2O5 ये क्या है, ऑक्साइड है। मैं क्या बोल रहा हूं, ये ऑक्साइड है। ये सब ऑक्सीजन से बने हुए कंपाउंड है। मैं क्या बोल रहा हूं, ये ऑक्साइड है। मैं क्या बोल रहा हूं, ये ऑक्साइड है। ऑब्वियसली कैसे नोमेनक्लेचर किया? मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव के हिसाब से। देखो इसमें मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव ऑक्सीजन है, ऑक्साइड बोलेंगे। मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव ऑक्सीजन है, ऑक्साइड बोलेंगे। इन दोनों मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव ऑक्सीजन है, ऑक्साइड बोलेंगे। मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव ऑक्सीजन है, ऑक्साइड बोलेंगे। जैसे L I N, L I three N basically. अब मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव नाइट्रोजन है, नाइट्राइड बोलूंगा।
समझे? मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव नाइट्रोजन है PH3, मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव फॉस्फाइड, इसको अच्छा PH3 छोड़ दो अभी, फिर PH3 छोड़ दो, जो भी है मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव के हिसाब से आप नाम लिख देते हो। इन दोनों में मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव कौन है? फ्लोरीन, तो इसलिए दिस इज अ फ्लोराइड, ठीक है। इन दोनों में मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव कौन है? फ्लोरीन है, इसलिए बेटा ये फ्लोराइड हो जाएगा। और यही क्वेश्चन में आया था वेदर दिस इज ऑक्साइड और फ्लोराइड। जो मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है उस हिसाब से कंपाउंड का नाम होता है। तो ये आपके सामने पहले पता चला कि सर फ्लोराइड है। चलिए, जो मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव उस हिसाब से, अब मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है फ्लोराइड है, ध्यान दीजिए ये दोनों के दोनों फ्लोरिनेटिंग एजेंट है। These two are, these two are good fluorinating agents, these two are good fluorinating agents. ये दोनों के दोनों बच्चे अच्छे खासे फ्लोरिनेटिंग एजेंट्स हैं। These two are very good fluorinating agents. मजा आ गया। ये दोनों जो है बहुत अच्छे फ्लोरिनेटिंग एजेंट्स हैं। What is fluorinating agents? तो होता क्या है फ्लोरिनेटिंग एजेंट्स का मतलब होता है अगर आप प्लूटोनियम ले रहे हो और उसमें आप O2F2 डालते हो, मतलब ये फ्लोरिनेटिंग एजेंट है, सामने वाले में फ्लोरीन ऐड कर देगा, सामने वाले में बेटा O2F2 है, ये सामने वाले में फ्लोरीन ऐड कर देगा, ये O2F2 है, फ्लोरीन ऐड करके बेटा PuF6 बना लेगा, plutonium fluoride. These are very good fluorinating agent, मतलब इसके सामने अगर आप OF2 डालो तब भी PuF6 बनेगा, O2F2 डालो तब भी PuF6 बनेगा। सामने वाले में फ्लोरीन ऐड कर देना, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट ऑक्सीजन ऐड करता है, फ्लोरिनेटिंग एजेंट फ्लोरीन ऐड करेगा। बिना रटे कैसे याद होगा? अब देखिए इन दोनों को सर, ये प्लस वन में बनाएगा, प्लस फोर में बनाएगा, प्लस सिक्स में बनाएगा, प्लस सेवन में बनाएगा ऑक्साइड्स। ये plus one, plus four, plus six में ऑक्साइड बनाएगा, ये plus four, plus five, plus seven में बनाएगा ऑक्साइड। ध्यान दीजिए प्लस वन में कैसे बन रहा है sir, Cl2O, oxygen minus two, chlorine plus one में बन रहा है, मजा आ गया सर। तो उसके बाद प्लस फोर में बन रहा है, तो ध्यान दीजिए ClO2, दो, एक ऑक्सीजन पे माइनस टू, दो ऑक्सीजन पे प्लस फोर, माइनस फोर, तो सामने वाले पे प्लस फोर, हाँ या ना। प्लस सिक्स में कैसे बनेगा, तो सर ये बन जाएगा ClO3, क्लोरीन पे बच्चे प्लस सिक्स बन जाएगा, Cl2O7, क्लोरीन पे बच्चे प्लस सेवन बन जाएगा, बोलो हाँ या ना। क्लोरीन पे बच्चे Cl2O7 plus seven बन जाएगा, बोलो एकदम क्लियर है क्या, मजा आ गया। यहां पे ब्रोमीन जो है वो Br2O बना देगा, यहां पे ब्रोमीन जो है वो BrO2 बनाएगा, या अच्छा प्लस वन हो गया, प्लस फोर हो गया, ये केवल और केवल प्लस सिक्स तक ही बना पाता है, BrO3 तक, रटना ही पड़ेगा और कोई ऑप्शन नहीं है। I2 में सर IO2 बनेगा, ये प्लस फोर हो गया, प्लस फाइव का मतलब हो गया सर I2O5 बनेगा, प्लस सेवन का मतलब है सर I2O7 बनेगा, this is iodine plus seven बन रहा है।
तो ये सारे आपके पास हो गए reaction with oxygen, reaction with halogen, reaction with halide सभी आपके, आपके सामने कर दिया हमने, reaction with hydrogen, reaction with oxygen. ये ऑक्सीजन में ये दोनों फ्लोराइड हैं, ये वीवीआईपी है बच्चों, समझ में आ रहा है क्या? या मैं ही बोलता जा रहा हूं, आप बस सुनते जा रहे हो, दिमाग में घुस रहा है, बिना रटवाए समझ में आ रहा है, ट्रिक भी बोल दिया अगर रटवाना पड़ रहा है तो। चलिए सर मजा आ गया, चलिए यहां तक तो हो गया है। इसके जस्ट बाद हम चलें तो सर रिएक्टिविटी विथ मेटल, इसके बाद जस्ट बाद हम चलें तो रिएक्टिविटी विथ मेटल, और फिर आपके पास आ जाएगा एक इंटेक्स्ट क्वेश्चन, फिर आपके कंपाउंड्स आ जाएंगे। रिएक्टिविटी विथ मेटल, अब halogen family मेटल से रिएक्शन करके हैलाइड बनाएगा, नॉन मेटल से रिएक्शन करके हैलाइड बनाएगा, ठीक है ना। रिएक्टिविटी विथ मेटल, हैलाइड्स, या फिर लिखो halogens react with metal and non metal, halogens react with metal and non metal to form halide, halogens react with metal and non metal to form halide. Halogen जो है वो मेटल और नॉन मेटल से रिएक्शन करके हैलाइड बनाता है। देखो जैसे सोडियम की रिएक्शन, मेटल की रिएक्शन आप Cl2 से करा दो, एल्यूमिनियम की रिएक्शन आप Cl2 से करा दो, आयरन की रिएक्शन, ये सारे मेटल्स मैंने ले लिया, ठीक है। नॉन मेटल का मतलब मैंने ये ले लिया P4, non metal का मतलब मैंने सल्फर ले लिया। तो क्या बनेगा, मेटल की हेलोजन से रिएक्शन करके आप Cl2 ले रहे हैं, हम Br2 ले लेंगे, I2 ले लेंगे, कोई दिक्कत वाली बात थोड़ी है। दोनों के दोनों मेटल से रिएक्शन करके, नॉन मेटल से रिएक्शन करके बेटे क्या बनाएगा, ये हैलाइड्स बनाएंगे। खटाखट से करिए सर, दो क्लोरीन है तो दो NaCl लेना पड़ेगा, ट्वाइस NaCl का फॉर्मेशन होगा। बिना बैलेंस किए हुए करें तो एल्यूमिनियम जो है AlCl3 का फॉर्मेशन करेगा, ठीक है। AlCl3, तो यहां पे ट्वाइस एल्यूमिनियम और छह है तो यहां पे थ्री, बैलेंस भी कर लेंगे। सिमिलरली बच्चे FeCl3 लेना पड़ेगा, ये टू लेंगे, ये टू लेंगे, ये थ्री हो जाएगा बैलेंसिंग। यहां पे बच्चे PCl3 बनेगा, ध्यान दीजिएगा चार है तो चार बारह हो गया और this is six. S8 और Cl2 में S2Cl2 का फॉर्मेशन होगा। बच्चे यहां देखिए ये फोर हो जाएगा, आठ है तो ये आठ हो जाएगा, तो this is S8 plus four Cl2, this means S2Cl2 का फॉर्मेशन हो जाएगा। रिएक्टिविटी विथ मेटल आपके सामने क्लियर हो चुका है, ठीक है। अब आओ ये सब के सब हैलाइड बनाएंगे। जैसे मान लीजिए मैं Mg की रिएक्शन Br2 से कराता हूं, क्या बनेगा, बड़ा सिंपल है सर, MgBr2 का फॉर्मेशन हो जाएगा, MgBr2 का फॉर्मेशन हो जाएगा, एकदम सही है, ठीक। अब ले लो सर एक और बात, मैं MF बना सकता हूं, फ्लोराइड बन जाएगा, MCl बना सकता हूं, क्लोराइड बन जाएगा, MBr बना सकता हूं, ब्रोमाइड बन जाएगा, MI बना सकता हूं, आयोडाइड बन जाएगा। अब एनसीईआरटी कहता है कि इसका कोवलेंट कैरेक्टर बताओ और आयनिक कैरेक्टर भी बताओ, इसका कोवलेंट कैरेक्टर बताओ और इसका आयनिक कैरेक्टर बताओ। MF, MCl, MBr और MI, इसका कोवलेंट कैरेक्टर बताइए, इसका आयनिक कैरेक्टर बताइए। आइए समझते हैं।
तो इसका कोवैलेंट कैरेक्टर कैसे होगा, इसका कोवैलेंट कैरेक्टर कैसे होगा? देखो कोवैलेंट कैरेक्टर हमेशा ऐसे निकालते हैं, स्मॉलर केटायन लार्ज एनायन। बोलो हाँ या ना? कोवैलेंट कैरेक्टर बच्चे स्मॉलर केटायन लार्जर एनायन ही तो बनाते हैं, ठीक है सर। अब केटायन सब में सेम है, मेटल सब में सेम है, तो एनायन से देखेंगे जिसका एनायन बड़ा उसका कोवलेंट ज्यादा। तो अगर मैं कोवलेंट करूं ऊपर वाले में तो ये हो जाएगा, और अगर मैं आयनिक करूं तो आपके पास ये हो जाएगा। तो ये ऊपर वाले में बेटा कोवैलेंट और नीचे वाले में बच्चे आयोनिक। ऊपर वाले में कोवलेंट और नीचे वाले में आयनिक हम देखते हैं। ऊपर वाले में कोवलेंट कैरेक्टर, नीचे वाले में आयनिक कैरेक्टर। तो रिएक्टिविटी विथ मेटल, मेटल के साथ बच्चे क्या बन रहा है, चाहे मेटल हो चाहे नॉन मेटल हो, मैं बोल देता हूं हैलोजन हमेशा हैलाइड बनाएगा, ठीक है। On any reaction with metal NCERT में दिया, मैंने नॉन मेटल भी करा दिया। अब बस कोवलेंट के लिए स्मॉलर केटायन लार्जर एनायन, तो केटायन सब में सेम है, ठीक है, मेटल केटायन बनाता है सब में सेम है। एनायन देखना पड़ेगा, जो लार्ज है वो आयनिक हो जाएगा, तो वो कोवलेंट हो जाएगा। चलो रिएक्टिविटी विथ मेटल के बाद नेक्स्ट आपके पास बन जाएगा in text question. Fluorine exhibit minus one whereas other halogen, अरे यार बड़ा सिंपल है, फ्लोरीन का केवल माइनस वन होता है, बाद बाकी सबका plus one plus three plus five plus seven होता है। क्यों? क्योंकि बाकियों के पास, फ्लोरीन के पास एब्सेंस ऑफ डी ऑर्बिटल है, फ्लोरीन के पास डी ऑर्बिटल नहीं है, इसलिए याद है फ्लोरीन में थ्री डी नहीं है, इसलिए बेटा एक्स, वो एक्साइटेशन नहीं हो रहा है, एक्सपैंड नहीं हो पा रहा है। बट क्लोरीन ब्रोमीन आयोडीन की बात करें तो यहां पे क्या है, प्रेजेंस ऑफ डी ऑर्बिटल है। क्लोरीन ब्रोमीन आयोडीन में प्रेजेंस ऑफ डी ऑर्बिटल है, देयरफॉर देयरफॉर plus five plus seven plus three सब बनाता है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। इंटेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व, हर लाइन बाय लाइन एनसीईआरटी आते हैं क्लोरीन पे। अब यहां से अगेन एक और लेक्चर मान लीजिए शुरुआत हो रहा है, ठीक है ना। क्लोरीन है, ठीक है, इसके बाद क्लोरीन के बाद आपके क्लोरीन इंपॉर्टेंट है, उसके बाद एचसीएल आता है, फिर एक ऑक्सो एसिड आएगा, बहुत सिंपल है, फिर इंटर हैलोजन खत्म हो जाएगा। आइए क्लोरीन की बात करते हैं। सबसे पहले मैं नॉर्मल प्रिपरेशन की बात करूंगा और इसके बाद मैं मैन्युफैक्चर की बात करूंगा। मैन्युफैक्चर का मतलब इंडस्ट्री में कैसे बनाया जाता है। अब ध्यान दो, एक चीज बोलूंगा, एक चीज बोलूंगा बेटा, मैं पूरा फोकस अपना कमेंट इस पर रखूंगा, प्लीज मैं कमेंट्स का ध्यान नहीं दे सकता, समझ पा रहे हो। चलिए यहां पे आते हैं, क्लोरीन की बात करते हैं। क्लोरीन में क्या होगा बच्चे, हमेशा क्लोरीन एक कंपाउंड से बनता है, मैंगनीज के कंपाउंड से। ध्यान दीजिए, जब भी क्लोरीन बनाना हो, शॉर्ट ट्रिक इसका बता रहा हूं, दिमाग में चिपक जाएगा, रटना मना है, और कौन से भी बताऊंगा। शॉर्ट ट्रिक क्या है? एमएन मैंगनीज का कंपाउंड, हमेशा जब भी Cl2 बनाना है मैंगनीज का कंपाउंड लगेगा एंड एसिड लगेगा। जब भी आप मैंगनीज का कंपाउंड लीजिए और एसिड लीजिए। एक और शानदार बात बता दूं कि सर यहां पे Cl2 बनाना है तो कौन सा एसिड लेंगे? HCl। भाई हमेशा HCl लोगों, कौन सा एसिड आपको लेना पड़ेगा? HCl acid, ठीक, क्योंकि यहीं से तो क्लोरीन Cl2 convert होगा। अच्छा, तो पहला प्रिपरेशन रिएक्शन मैं लेता हूं MnO2 की HCl से। मैंगनीज का कंपाउंड लिया, उसकी रिएक्शन मैंने HCl से करा दी। देखो हमेशा मैंगनीज का कंपाउंड और एसिड लेगा, एसिड फिक्स कर दो HCl, क्योंकि यहीं से तो Cl2 बनेगा। और एक और चीज, दुनिया में जब जब Cl2 बनता है पानी अपने आप बनता है। दुनिया में जब जब येलो, बेटा याद है सुबह सुबह पुराने जमाने में लोटा लेके येलो येलो डर्टी फेलो, तो दुनिया में जब भी येलो, यार याद कराने के लिए क्या क्या बोलना पड़ता है, आ जाओ। दुनिया में जब भी येलो कंपाउंड बनेगा तो भाई साहब येलो Cl2 बनेगा, तो ऑलवेज पानी भी लेना पड़ेगा, वरना येलो रह जाओगे। ध्यान दीजिए गलत हो जाएगा। MnO2 plus HCl की बात करते हैं तो ये Mn plus two का फॉर्म में एग्जिस्ट करेगा। वैसे तो प्लस फोर है, बट यहां पे आपको <coughs> वैसे तो प्लस फोर है, बट आपके सामने MnCl2 का फॉर्मेशन हो गया, Mn plus two और Cl minus. Mn generally plus two में होता है, Mn generally plus two में होता है। Mn का स्टेबल स्टेट बेटा प्लस टू होता है, Mn plus two जो है वो स्टेबल होता है। डी ब्लॉक में पढ़ाऊंगा, क्यों? क्योंकि Mn plus two में थ्री डी फाइव बनता है, थ्री डी फाइव मतलब हाफ फील्ड, हाफ फील्ड मतलब स्टेबल। चलो अब Mn plus two MnCl2 बना, सर साथ में Cl2 बनेगा प्रिपरेशन रिएक्शन, और जब भी येलो बन गया भाई साहब पानी का जरूरत बहुत पड़ेगा। बोलो पहला चीज क्लियर हुआ कि नहीं? नॉर्मल प्रिपरेशन रिएक्शन बिना, अब देखो एग्जाम में आएगा तो कैसी हंसी आएगी, एग्जामिनर आपको डिबार ना कर दे कि भाई एग्जाम कर लो वरना आप सेंटर से बाहर जाओ, हंस रहे हो, गजब गधेड़े हो, लेकिन उसको क्या पता एक हंसी में एक क्वेश्चन छुपा है, प्लस फोर छुपा है। बोलो समझ में आया क्या? अब सब लोग यार ये येलो येलो में चले गए, इधर आओ यार आप लोग, चलो आ जाओ यहां पे आ जाओ, ध्यान देना है बात को। अगर मैं मान लो MnO2 मुझे मन नहीं कर रहा है HCl लेने का, मुझे डायरेक्टली HCl लेने का मन नहीं कर रहा है, तो मैंने क्या किया सर, HCl लेने का मन नहीं कर रहा है तो मैं दूसरा एसिड लेता हूं, इनडायरेक्टली, इनडायरेक्टली मैं एसिड ले रहा हूं। ध्यान दीजिए मैं क्या ले रहा हूं, अभी भी HCl ही ले रहा हूं, H plus और Cl minus मिलकर HCl ही बनेगा भाई। अभी अब मान लो मुझे डायरेक्टली HCl market में नहीं मिल रहा, तो क्या मैं दूसरे तरीके से नहीं बना सकता? बनाना पड़ेगा, लेकिन कोई ना कोई ऐसा कंपाउंड लेना पड़ेगा जिसमें Cl हो। अभी भी हो वही रहा है भाई, इनमें HCl और Na2SO4 ही तो बन रहा है। बोलना भाई क्लियर है क्या? इन दोनों में HCl और Na2SO4 ही तो बन रहा है।
और Mn plus two stable होता है three D five configuration, half filled configuration. Mn plus two निकलेगा Cl minus के साथ, कुछ कुछ होगा दिन, कुछ कुछ होता है बच्चों। सर साथ में MnCl2 बन गया, सर साथ में Cl2 जब जब बनेगा बेटा, येलो जब जब होगा तब तब वाटर लेना पड़ेगा, Cl2 के साथ वाटर की प्रिपरेशन ठीक है यार, लेकिन ऊपर वाला नीचे वाला प्रोडक्ट सेम कैसे हो सकता है? यहां पे H2SO4 लिया है, कुछ तो होगा सर। पहली बार में केवल एक ही एसिड निकल पाता है, इसलिए Na2SO4 के बजाय बनता है आपका NaHSO4। पहली बार में एक ही एसिड निकलता है क्योंकि HCl में एक ही एसिड लेना है, इसलिए एक अदर कंपाउंड NaHSO4 भी बनके तैयार हो। बोलो यहां तक क्लियर? बोलो कोई परेशानी नहीं है। आगे बढ़ जाते हैं, नेक्स्ट आपके सामने आ जाएंगे सर MnO2 plus HCl की बात कर दी हमने, ओहो हो हो मजा ही आ गया, KCl हो गया, कहां गया? हाँ चलो नेक्स्ट, नेक्स्ट थर्ड आ जाएगा एक और। क्लियर हुआ? मैंने आपको बिना दिमाग में फिक्स कर दिया, शॉर्ट ट्रिक बता दिया कि Mn के कंपाउंड से ही Cl2 बनेगा। साथ में तीसरा, यार Mn का कंपाउंड ये भी तो है KMnO4। Examiner कह रहा है भाई, एनसीईआरटी कह रहा है, मान लो ये मार्केट में नहीं मिला तो क्या करोगे, नहीं बनाओगे? बनाना पड़ेगा सर। भाई दूसरा Mn का कंपाउंड ले लो और साथ में HCl ले लो। अब क्या फिर से Mn plus two वहां से लेंगे और MnCl2 बनाएंगे? हाँ जी, फिर से Cl2 बनेगा। जब जब येलो बना है बेटा पानी लेना पड़ेगा। एक और चीज, क्या यहां से K plus दिख रहा है सबको? क्या यहां से Cl minus दिख रहा है? तो K plus और Cl minus बच्चे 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 KCl बनाता हुआ नजर आ रहा है। वाओ अमेजिंग, बिना रटे क्लोरीन का प्रिपरेशन हमने आपके सामने लिख दिया है। अरे लल्ला ध्यान दीजिएगा, ये Cl2 की प्रिपरेशन है। मजा में आया कि नहीं? दिमाग में एकदम चिपक गया कि नहीं? ब्रेन में और बॉडी में हीमोग्लोबिन कम होके धीरे धीरे केमिस्ट्री बढ़ रही है क्या? केमिस्ट्री बहुत खूबसूरत सब्जेक्ट है, बशर्ते कि उसको पढ़ाने और पढ़ने वाले दोनों अच्छे हों। ध्यान दीजिए मैंने क्या बोला, बहुत मार्किंग बात बोली है। मैं आऊं, अरे यार एक काम करो, आज हम प्रिपरेशन रिएक्शन पढ़ाएंगे और आवाज भारी करके कुछ बोल दूं ऐसा कि यार आज हमने ना ये करना है, देख लेना भाई यही केमिस्ट्री है, बड़ी आसान है, बस हो गया खत्म। ऐसे थोड़ी होता है। कराने को कुछ भी कराया जा सकता है, but we put lots of energy in this, we put lots of hard work in this. आज भी आपके लेक्चर से पहले मैं तीन घंटे पढ़ता हूं और मुझे कोई शर्म नहीं है कि मैं ज्ञानी हो चुका हूं। बेटा लास्ट लेक्चर इस जिंदगी का लूंगा ना, तब भी मैं तीन घंटे पढ़ के ही जाऊंगा। मजा उसी में है जब अपना बेस्ट दे पाते हो। आइए अब कितना अच्छा हो गया कि सर बिना रटे एमएन के ही, अब देखो आपके पास तो ऑप्शन है भाई, एग्जाम में तो ऑप्शन है, और ऑप्शन देखते ही सर ने बताया था कि जब भी Cl2 होगा वाटर बनेगा, तो पहला ऑप्शन उसी से निकल जाएगा। दूसरा, Mn हमेशा प्लस टू में स्टेबल होता है तो MnCl2 ही बनेगा। तीसरा, सर HCl लेना अनिवार्य है, ऊपर और नीचे वाले में HCl है, अगर HCl ना मिले NaCl plus H2SO4 ले लो, फिर भी HCl बन जाएगा।
मजा आ गया सर, खून में एनर्जी बढ़ रही है, मजा आ रहा है पढ़ के। अब आते हैं मैन्युफैक्चर, मतलब इंडस्ट्री में अगर आपको Cl2 बनाना है तो क्या करोगे, इंडस्ट्रियल प्रिपरेशन अगर Cl2 का करना है तो क्या करोगे। ध्यान दीजिए, इंडस्ट्रियल प्रिपरेशन होता है डेकन्स प्रोसेस, ठीक है। इंडस्ट्रियल, शायद ये स्पेलिंग गलत हो सकता है, मैं ध्यान नहीं दूंगा, आप लोगों को देना पड़ेगा डेकन्स प्रोसेस। आइए, डेकन्स प्रोसेस में क्या होता है, एक तो होता है डेकन्स प्रोसेस और दूसरा होता है बच्चे इलेक्ट्रोलाइसिस प्रोसेस या इलेक्ट्रोलाइटिक प्रोसेस, इलेक्ट्रोलिसिस प्रोसेस या इलेक्ट्रोलाइटिक प्रोसेस। एक एक करके समझेंगे, टेंशन ना लेना बच्चे। डेकन्स प्रोसेस और इलेक्ट्रोलाइसिस प्रोसेस, आ जाइए। डेकन्स प्रोसेस और इलेक्ट्रोलाइसिस प्रोसेस, रेडी है सब लोग? कोई प्रॉब्लम नहीं है? आपका चैट सेक्शन एक बार लाल करिए तो फटाफट से देखते हैं, चैट सेक्शन में लाल हो जाना चाहिए यहां पे, ठीक है। आइए, अगेन अगेन सेम मेथड, Cl2 है तो HCl तो लेना ही पड़ेगा सर। भाई क्लोरीन गैस कहां से बनाओगे? HCl से, HCl से। ओके ठीक है सर। तो यहां पे आएगा कि डेकन प्रोसेस क्या है, ऑक्सीडेशन ऑफ HCl। हां, HCl का ऑक्सीडेशन कराना है, हां तो Cl minus one से Cl2 बन जाएगा ना, येलो, ग्रीनिश येलो। हां यार, oxidation of HCl by atmospheric oxygen. आप क्या करो भाई, ऑक्सीजन है होगा तभी तो ऑक्सीडेशन होगा। तो HCl की हमने O2 से रिएक्शन कराई U in the presence of CuCl2 catalyst, ठीक है ना, in presence of CuCl2 catalyst, in presence of CuCl2 catalyst. तो बेटा CuCl2 catalyst से ये बनता है आपके सामने, this is Deacons process. और साथ में जब जब क्लोरीन बनता है बच्चों, पानी बनना तय है, क्योंकि सुबह सुबह काम खराब नहीं करना अपने को। इलेक्ट्रोलाइसिस प्रोसेस, इलेक्ट्रोलाइसिस प्रोसेस में हमने पढ़ा है या पढ़ेंगे electrolysis of brine solution. Electrolysis of brine solution की हम बात करेंगे बच्चे, इलेक्ट्रोलाइसिस ऑफ ब्राइन सॉल्यूशन। और ब्राइन सॉल्यूशन क्या होता है? What is brine solution? Come on everybody, what is brine solution? तो ब्राइन सॉल्यूशन बेटा आपके पास आएगा कॉन्सेंट्रेटेड NaCl solution को हम ब्राइन सॉल्यूशन कहते हैं। कंसंट्रेटेड NaCl solution को हम ब्राइन सॉल्यूशन कहते हैं। Oxidation of hydrochloric acid by atmospheric oxygen, this is Cl2 plus water and this is Cl2 plus water. Electrolysis of brine solution की हम बात करते हैं, ब्राइन सॉल्यूशन की इलेक्ट्रोलाइसिस करते हैं, कैसे होगा ध्यान देना। इलेक्ट्रोलाइसिस ऑफ ब्राइन सॉल्यूशन, ध्यान दीजिए, इलेक्ट्रोलाइसिस होगा। अब ब्राइन सॉल्यूशन में क्या है, Na plus और Cl minus.
और इससे हमें Cl2 बनेगा, तो Cl minus से Cl2 कैसे बन रहा है? ऑक्सीडेशन से। तो पहली बात होगा ऑक्सीडेशन से, और इलेक्ट्रोलाइसिस में ऑक्सीडेशन कहां होता है? इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री एट एनोड। तो जब जब एनोड पे ऑक्सीडेशन होगा और वहां पे Cl minus का oxidation at anode, Cl2 gas released. Anode पे ऑक्सीडेशन होके Cl2 gas release हो जाएगा। This is how the process is done. Mn का कंपाउंड और HCl इतना काफी है Cl2 की प्रिपरेशन रखने के लिए। पांच है, पांचों आपके टिप्स पे हो गया कि नहीं कमेंट में बताइए। अब बोलो चलो, कहते हैं सर बहुत सीरियस होकर पढ़ा रहा हूं। अरे भैया सीरियस रह के पढ़ाने का ही वो होता है सिलेक्शन। अब जिस दिन एग्जाम होगा उस दिन मैं चिपका दूंगा, जो पढ़ाया वही आया, क्योंकि इसी से तो आ गया यार। एनसीईआरटी से बाहर पूछेगा क्या? जेईई मेंस में नहीं पूछ रहा तो लगता है नीट पूछ लेगा। नहीं, अभी भी समय है, एनसीईआरटी को अपना देवता बना लीजिए, एनसीईआरटी को भगवान मान लीजिए, एनसीईआरटी को अपना सब कुछ मान लीजिए। चलिए गीता कुरान बाइबल जो मानना है मानते रहिए। आगे बढ़ते हैं कि सर प्रॉपर्टीज, ये Cl2 का कलर बताओगे क्या? अरे sir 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 Cl2 का सबसे पहला होता है कि सर ये ग्रीनिश येलो कलर का होता है, थोड़ा सा, वाह, greenish yellow colour. Sir greenish yellow colour के बाद सेकंड ग्रीनिश येलो कलर के बाद लल्ला मेरे ध्यान दीजिएगा थोड़ा, अरे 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 ग्रीनिश येलो में ये जो है दम फूलने लगता है क्लोरीन गैस से, समझे बात को आप? आ, वो करो, आ, जो आपका स्विमिंग पूल होता है उस स्विमिंग पूल में क्लोरीन पाउडर डाला जाता है, ठीक है। एक तो पहले स्किन को इचिंग करने लगता है, वो बताऊंगा क्यों आगे जाके, और दूसरा कि सफोकेशन भी अगर बहुत देर तक सिंक रह गए ना तो आपको एकदम दम घुट सकती है आपकी, क्योंकि जो ये जो है सफोकेटिंग ऑर्डर होता है इसका, सफोकेटिंग ऑर्डर, इसका जो स्मेल है उससे दम घुटना चालू हो जाता है। तीसरा सर ये पंजेंट स्मेल है, थोड़ा सा तीखा स्मेल है, पंजेंट स्मेल का होता है, समझ पा रहे, पंजेंट स्मेल का होता है। साथ में ये नॉन मेटल मेटल दोनों से रिएक्शन करके क्लोराइड बनाता है। साथ में जो चौथा पॉइंट है कि सर जैसे ऑक्सीजन रिएक्शन करके ऑक्साइड, फास्फोरस रिएक्शन करके फॉस्फाइड, नाइट्रोजन रिएक्शन करके नाइट्राइड, हाइड्रोजन रिएक्शन करके हाइड्राइड, हैलोजन रिएक्शन करके हाइलाइड, उसी तरह on reaction with metal and non metal, on reaction with metal and non metal it forms chloride, on reaction with metal and non metal it forms chloride, ठीक है, on reaction with metal and non metal. जैसे एल्युमिनियम की रिएक्शन हम करा दिया, सोडियम की रिएक्शन हमने करा दी, जैसे मैग्नीशियम की रिएक्शन हमने करा दी, जैसे P4 की रिएक्शन हमने करा दी, जैसे हमने S8 की रिएक्शन हमने करा दी। खटाखट से आपको प्रोडक्ट बताना है जल्दी से जल्दी में, it will form chloride. चलिए नेक्स्ट, जल्दी से जल्दी में आपको इसका प्रोडक्ट बताना है। चलिए कि तेरे जैसा यार कहां, तो बड़ा सिंपल हो जाएगा सर। एल्युमिनियम जो है AlCl3, यहां पे बन जाएगा NaCl, this will form MgCl2, this will form PCl3, this will form PCl3 and this will form S2Cl2। Okay, ये आपके सामने PCl3 बन गया, S2Cl2 बन गया, एकदम से क्लियर हो रहा है तो बोलिए बेटे कैसे समझेंगे बिना रटे समझने के लिए इसकी टोपी उसके सर, बिना रिएक्शन समझने के लिए बिना उसके क्रिस क्रॉस। सिमिलरली बेटा Mg plus two and Cl minus में मजा ही आ गया। सिमिलरली बच्चे phosphorus generally plus three show करता है, सिमिलरली सल्फर जनरली माइनस टू शो करता है। क्रिस क्रॉस क्रिस क्रॉस कैंची कैंची चलाते जाइए, तो इसकी टोपी उसके सर करते जाइए, प्रोडक्ट बन जाएगा। मजा आ गया सर। अब क्लोरीन की रिएक्शन हम करा रहे हैं हाइड्रोजन से, क्या बनेगा जल्दी से चमका दीजिए। क्लोरीन की रिएक्शन हम करा रहे हैं हाइड्रोजन से, जल्दी से चमकाइए। अरे बेटा HCl gas ही तो बनेगा यार। क्लोरीन की रिएक्शन हम हाइड्रोजन से करें या हाइड्रोजन कंटेनिंग कंपाउंड से करें, बनेगा HCl। क्या बोला मैंने? क्लोरीन जो है Cl2, इस Cl2 की रिएक्शन अगर मैं हाइड्रोजन से करूं या हाइड्रोजन कंटेनिंग कंपाउंड से करूं, बनेगा HCl भाई। हाँ या ना बोलना पड़ेगा यार, ऐसे नहीं चलेगा। अरे लल्ला जल्दी से बोलो, रिएक्शन विद हाइड्रोजन या hydrogen compound, it always forms, it की जगह लिखो Cl2 always, जब भी हाइड्रोजन दिखेगा, जब भी हाइड्रोजन दिखेगा HCl बनेगा। ऑलवेज फॉर्म्स HCl with या तो हाइड्रोजन के साथ और हाइड्रोजन कंटेनिंग कंपाउंड के साथ, या तो हाइड्रोजन के साथ और हाइड्रोजन कंटेनिंग कंपाउंड के साथ, या तो हाइड्रोजन के साथ या तो हाइड्रोजन कंटेनिंग कंपाउंड के साथ। बोलो एकदम सही है क्या? Cl2 always forms HCl with hydrogen और hydrogen containing compound. Cl2 always forms HCl with hydrogen या हाइड्रोजन कंटेनिंग कंपाउंड। अब तीन एग्जांपल आपके सामने दिए गए हैं, तीन एग्जांपल आपके सामने दिए गए हैं। आइए सबसे पहले ये तीनों एग्जांपल को लिख लेता हूं। मान लीजिए पहला रिएक्शन ये दिया गया है, प्रोडक्ट अपन साथ में बनाएंगे। मान लीजिए भाई साहब हाइड्रोजन कंटेनिंग कंपाउंड की रिएक्शन करानी है। मान लीजिए भाई साहब हाइड्रोजन कंटेनिंग कंपाउंड की रिएक्शन हमें करानी है। अब मैंने आपको चीख चीख के चिल्ला चिल्ला के यही तो बता दिया कि चाहे हाइड्रोजन वा हो चाहे हाइड्रोजन कंटेनिंग कंपाउंड वा हो, बनेगा HCl वा हमेशा। अरे बतवा समझ में आ रहा है कि नहीं? अगर आ रहा है तो बोलिए ना कमेंट में हल्के हल्के। अरे सर यहां पे सीधा सीधा बैलेंस भी कर दिया, अरे सर यहां पे सीधा सीधा बैलेंस भी कर दिया, ठीक है ना सर। सल्फर अलग निकल जाएगा पूरा पूरा। सिमिलरली यहां पे HCl भी बन गया और कार्बन अलग निकल गया, 10 के 10 कार्बन अलग हो गए। एकदम सही है क्या? 10 के 10 कार्बन अलग हो गए, 16 मोल HCl बनेगा। यहां पे टू आठ लेना पड़ेगा, 8 मोल Cl2 लेना पड़ेगा।
एकदम सही है। 8 मोल आपको Cl2 लेना पड़ेगा, तब जाके 60 मोल HCl और 10 कार्बन बन जाएगा। बात समझ में आई? Cl2 always forms HCl with hydrogen और hydrogen containing compound. Cl2 always forms HCl with hydrogen या हाइड्रोजन कंटेनिंग कंपाउंड। अगला आपके स्क्रीन पे ये रहा बच्चों, आइए रिएक्शन विथ NH3 है ना, Cl2 की अमोनिया के साथ रिएक्शन। अगेन फिर से इधर ध्यान दीजिए, बिना रटे बता दूं क्या, ध्यान दीजिए इधर, अमोनिया की दो रिएक्शन है Cl2 के साथ, है ना। अभी हम क्लोरीन पढ़ रहे हैं, दो तरह की रिएक्शन है क्लोरीन के साथ। एक बार अगर मैं अमोनिया को एक्सेस लिया तो बच्चे, एक बार मैं क्लोरीन को एक्सेस लिया तो बच्चे, ध्यान दीजिए बिना रटे समझाऊंगा फिर से। सर अगर अमोनिया एक्सेस में है तो क्या ये NH4 plus और Cl minus बन रहा है? यार NH4Cl बनेगा क्या और HCl gas अलग से रिलीज हो जाएगा, क्योंकि हाइड्रोजन कंटेनिंग कंपाउंड है, HCl बनना तय है। सिमिलरली यहां पे सर HCl तो बनना तय है, हाइड्रोजन कंटेनिंग कंपाउंड है, लेकिन जब एक्सेस में ये है क्लोरीन तो देखो प्रोडक्ट भी क्लोरीन वाला एक्सेस में आएगा। ध्यान दीजिए, जब क्लोरीन एक्सेस में है तो ज्यादा क्लोरीन वाला कंपाउंड बनेगा, जब अमोनिया एक्सेस में है तो ज्यादा अमोनिया वाला कंपाउंड बनेगा, कम क्लोरीन ज्यादा अमोनिया। क्या बोला मैंने? अगर ये एक्सेस में डाल दिया तो ज्यादा अमोनिया वाला कंपाउंड बनेगा, अगर क्लोरीन एक्सेस में डाल दिया तो ज्यादा क्लोरीन वाला कंपाउंड बनेगा। एकदम सही है सर, मजा आ गया। और जो NCl3 होता है, this is explosive in nature, explosive, this is explosive in nature, ठीक है, एकदम सही है। अगर NH3 access में है तो आपके पास बनेगा NH4Cl, अगर Cl2 access में है तो ये बनेगा आपके पास NCl3 explosive. एकदम सही है, हाँ या ना बोलना पड़ेगा। रिएक्शन विथ अमोनिया में अगर अमोनिया एक्सेस में है खट से NH4Cl, अगर Cl2 access में है खट से NCl3 explosive बन गया। वाओ, अमेजिंग, मौजेदार, मौजेदार है क्या? मौजेदार एकदम बढ़िया। भालो भालोबासी, क्या बोलते हैं उसको बंगाली में? आमी तुम्हाके भालोबासी, ऐसा। केम छो मजामा, ये कैसा, ये कौन सा है? केम छो मजामा शायद महाराष्ट्रियन। हाँ हाँ, थाम्बा थाम्बा, आराम आराम से कराओ इस थाम्बा, थोड़ा थोड़ा मुझे आता है। भोजपुरी तो हम बहुत एक्सपर्ट बानी भोजपुरी में, तो भोजपुरी में हम पूरा केमिस्ट्री पढ़ा सकिले, तो समझ आ कि बहुत बढ़िया से हमरा भोजपुरी बोले आवेला, और हम बिहार के हई तो भोजपुरी बोले आवे आहू के चाही, कोनो मने नया बात नहीं है। और हमनी के एमे कोनो शर्म भी नहीं है कि हाँ काहे भोजपुरी बोलता नहीं रहुआ, काहे हेंगा करता नहीं, काहे होंग करता नहीं। ना भाई, हमनी के जितना बढ़िया से अंग्रेजी आवेला उतने बढ़िया से भोजपुरी आवेला, उतने बढ़िया से हिंदी आवेला, तो हमनी सब पढ़ लेनी, समझ लो। बढ़िया से पढ़ो तहरो बड़ा बढ़िया हुई, आगे जाके डॉक्टर बनी है, भोजपुरी में इलाज करी है, बिहार में जाके इलाज करी है, बढ़िया हुई। आओ भाई, अमोनिया एक्सेस में है NH4Cl, Cl2 excess में NCl3 explosive बन जाएगा। जो भी एक्सेस में है वो ज्यादा वाला कंपाउंड बनेगा, ये एक्सेस में है ये ज्यादा वाला कंपाउंड बनेगा। अगले क्वेश्चन स्क्रीन पे आएगा रिएक्शन विथ NaOH। अगर मैं NaOH के साथ Cl2 जोड़ देता हूं, अगर मैं बच्चे NaOH के साथ Cl2 जोड़ देता हूं क्या बनेगा? अगर मैं NaOH के साथ कोल्ड एंड डाइल्यूट NaOH देता हूं तो क्या बनेगा? अगर मैं NaOH के साथ हॉट एंड कंसंट्रेटेड देता हूं तो क्या बनेगा? लेकिन अब other teachers and VT sir teachers difference है ना भाई। अदर टीचर, अदर सर जो टीचर्स होते हैं वो कैसे पढ़ाएंगे? वो तो प्रोडक्ट लिख के चले जाएंगे। हम प्रोडक्ट लिख के दीवार पे नहीं छोड़ेंगे, प्रोडक्ट लिख के दिल और दिमाग में उतार देंगे। आइए सर, यहां पे लिखा हुआ है कोल्ड एंड डाइल्यूट, ठंडा माहौल है, ज्यादा पानी वाला माहौल है, ठंडा माहौल है मतलब, और हॉट एंड कंसंट्रेटेड, और यार गर्म माहौल है यार, यहां पे लड़ाई वड़ाई वाला माहौल है, गर्म हॉट हो गया मामला है ना, गर्म माहौल है, यहां पे लड़ाई हो सकती है। अब जब हॉट मामला है, गर्म मामला है, लड़ाई हो सकती है, तो ज्यादा के ज्यादा ऑक्सीजन लेके जाना पड़ेगा। क्या मतलब आया? अरे आपकी जब लड़ाई होती है तो आप कहते हो ना सारे दोस्तों को फोन कर लो, सब के सब आ जाओ, देख लेंगे इनको, है ना, ऐसा ही होता है। ऐसा नहीं करना है, ये सब लोग नहीं होते हैं ऐसे, ठीक है। तो देखो यहां पे ज्यादा से ज्यादा ऑक्सीजन लेके जाओगे, क्यों? अरे यार गर्म माहौल है, लड़ाई करनी है आपको। लेकिन यहां ठंडा माहौल है, अरे प्रेम प्रेम संभाव वाला माहौल है, ज्यादा भीड़ नहीं लगाना है यार, एक ऑक्सीजन से काम हो जाएगा। NaCl दोनों में है, ऑक्सीजन कम है, ऑक्सीजन ज्यादा है, ऑक्सीजन कम है, ठंडा माहौल है, लड़ाई वाला माहौल नहीं है। लेकिन अगर लड़ाई का माहौल आया, हॉट एंड कंसंट्रेटेड हुआ, तो भाई साहब ज्यादा ज्यादा ऑक्सीजन लेकर पहुंच जाना। याद हो गया, यही प्रोडक्ट है भाई, गजब हुआ आपने, याद हो गया, यही प्रोडक्ट है भाई। और sir Na plus Cl minus मिलके NaCl बना लेगा, Na plus Cl minus मिलके NaCl बना लेगा। और सर पानी ही पानी कर दो, वाटर तो भाई बहते रहता है, बहते रहता है, बहते रहता है। आइए हॉट एंड कंसंट्रेटेड के साथ प्रोडक्ट बिना रट्टाफिकेशन के। सर हॉट माहौल है, ज्यादा माहौल है, गर्म माहौल है भाई, यहां पे लड़ाई होने के चांसेस है, ऑक्सीजन ज्यादा लेके जाओगे, और कम है तो भाई कम ऑक्सीजन से काम चला लोगे, ठंडा माहौल है यार, लड़ाई वड़ाई करना नहीं अपने को, ठीक है ना। सर रिएक्शन विथ NaOH करने के बाद next you will go for reaction with CaOH whole twice. अब यहां पे आपको ब्लीचिंग पाउडर की कंपोजिशन करानी है। क्या कंपोजिशन इसी पे आएगा? नहीं आएगा, इस पे आएगा, ध्यान दीजिएगा। अब मैं रिएक्शन करा रहा हूं Cl2 की, किससे? CaOH whole twice से, ठीक है। इसको हम लोग स्लैक्ड लाइम बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Slaked lime, S L A C K E D, slaked lime. CaO को बोलते हैं क्विक लाइम और इसको हम बोलते हैं स्लैक्ड लाइम। बिल्कुल सही बोला आपने। अब आइए sir, CaOH whole twice slaked lime से अगर हम काम कर रहे हैं कैसे होगा? कैल्शियम प्लस टू में है भाई यहां पे, यहां पे Cl minus one में है यार, तो क्रिस क्रॉस करोगे क्या? तो सर ये CaCl2 पहले बनता हुआ दिख रहा है क्या? बहुत सही सर, मजा आ गया। पहला प्रोडक्ट इसकी टोपी उसके सर करके CaCl2 बना दिया। दूसरा सर पानी ही पानी नजर आ रहा है क्या यहां पे? पानी ही पानी भी नजर आ रहा होगा, मजा आ गया सर, पानी ही पानी है। अब ध्यान दीजिए, जब भी हेलोजन के कंपाउंड बन रहा है पानी बन रहा है, चाहे Cl2 बन रहा हो चाहे HCl बन रहा हो, पानी बनेगा। ओके सर, मजा आ गया। अब देखिए यहां पे ये दोनों रिएक्शन करके क्या बनते हैं, OCl minus oxychloride बनाते हैं। OH और Cl, ये H हटा के Cl आ जाता है, this is oxychloride ion बना देते हैं, ऑक्सीक्लोराइड आयन। और ये क्या बन जाएगा, this is CaOCl whole twice, CaOCl whole twice, ये फॉर्मेशन हो जाता है, this is the formation, ठीक है ना। इन दोनों में OH हटा के Cl लगा दो, इन दोनों की जब रिएक्शन होगी तो ऑक्सीक्लोराइड बनेगा, ऑक्सीक्लोराइड आयन सामने सामने आपके पास कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड बन जाता है। एकदम सही है, कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड आपके पास एकदम सही है, मजे मजा ही आ गया है। अब आते हैं reaction with CaOH whole twice आपके सामने हो गया है। नेक्स्ट एग्जामिनर का बहुत फेवरेट टॉपिक है कंपोजिशन ऑफ ब्लीचिंग पाउडर। भाई ब्लीचिंग पाउडर कैसे बनाते हैं या ब्लीचिंग पाउडर में क्या-क्या होता है। ब्लीचिंग पाउडर जब आप खरीद के लाओगे और उसके पैकेट के पीछे देखोगे क्या-क्या मिला रहेगा, सबसे पहले सर बनेगा आपके पास CaOCl whole twice. Sir साथ में देखो इसमें CaCl2 का फॉर्मेशन भी हो रहा है, साथ में देखो सर इसमें वाटर का फॉर्मेशन भी हो रहा है, साथ में बच्चे इसमें वाटर का इंटीग्रेंट भी है। तो this is the composition of bleaching powder. Composition of bleaching powder समझ में आया? एकदम समझ में आ चुका है, कोई दिक्कत नहीं है। बोलो कमेंट में पढ़ा, बताओ समझ में आ रहा है आप सब लोगों को? अच्छा ठीक है यार, लेकिन आप इतना कमेंट करते हो तो पढ़ते कब हो, ये लिखते कब हो? लिखते ही नहीं हो। कंपोजिशन ऑफ ब्लीचिंग पाउडर में CaOCl twice dot CaCl2 dot water, एक और चीज छूट गया यार, CaOH whole twice dot CaOH whole twice dot water dot water. ये सारे कंपोजिशन ऑफ ब्लीचिंग पाउडर है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो रिएक्शन विद स्लैक्ड लाइम आपके सामने हो चुका है, कंपोजिशन ऑफ ब्लीचिंग पाउडर आपके सामने हो चुका है, calcium oxychloride, calcium chloride, calcium hydroxide and water, ये सब मिलके ब्लीचिंग पाउडर का फॉर्मेशन करेंगे। These all on mixing will form bleaching powder. Nice, यहां तक समझ में आया। अब आते हैं कि सर क्लोरीन जो है वो ऑक्सीडाइजिंग नेचर का होता है। Chlorine water basically Cl2 plus water, ये ऑक्सीडाइजिंग नेचर का होता है। इनफैक्ट इसमें ब्लीचिंग एक्शन भी होता है, क्यों अभी थोड़ी देर में बता दूंगा। ब्लीचिंग पाउडर तक सही हो गया ना, बहुत कम पार्ट बचा हुआ है कि sir oxidising property of chlorine. देखो Cl2 plus water क्या बनता है बताइए सर। याद करो जब मैं वाटर से रिएक्शन कराया था कि सर ये Cl और Br दोनों ही डिसप्रोपोर्शनेट रिएक्शन देते हैं, HCl भी बनाते हैं और साथ में HOCl भी बनाते हैं।
सर ये जो HOCl बना रहे हैं ना, इसमें होता है नेसेंट ऑक्सीजन, और जब जब नेसेंट ऑक्सीजन होता है बेटा ये ऑक्सीडाइजिंग नेचर का होता है, ये ऑक्सीडाइजिंग नेचर का होता है, इसकी ऑक्सीडाइजिंग प्रॉपर्टी होती है। HOCl है सामने, समझ लो HOCl में ये नेसेंट ऑक्सीजन है, this is nothing but it has nascent oxygen, this has nascent oxygen. और चूंकि नेसेंट ऑक्सीजन है, ऑक्सीडाइजिंग नेचर का है, और सामने आपके सामने this oxidising nature का हो जाएगा। देख लीजिए HOCl बन रहा है, एकदम सही है, HOCl बन रहा है, हाँ या ना? जल्दी करिए, HOCl है इसलिए ऑक्सीडाइजिंग नेचर का है। अच्छा, एक और आपको सवाल आएगा कि सर जो क्लोरीन वाटर है, एक और आपके पास सवाल आएगा कि सर जो क्लोरीन वाटर है वो chlorine water on standing loses its colour. ध्यान दीजिए, chlorine water on standing, chlorine water on standing, अगर मैं इसको छोड़ दूं बहुत लंबे समय तक, क्लोरीन वाटर को बहुत लंबे समय तक छोड़ दूं, it loses its colour. It loses क्यों भाई? अगेन सर ये जो नेसेंट ऑक्सीजन है जिसकी वजह से ऑक्सीडाइजिंग नेचर हो रहा है, और ऑक्सीडाइजिंग नेचर का ही मतलब होता है बेटा bleaching nature, bleaching action. Oxidising nature का होता है ब्लीचिंग एक्शन, और ब्लीचिंग एक्शन का मतलब कलर से कलरलेस बना देता है। ब्लीचिंग एक्शन का मतलब ऑक्सीडाइज करके कलर कंपाउंड को कलरलेस में कन्वर्ट करेगा। ब्लीच का काम यही है, ठीक है ना। ब्लीच का काम यही होता है कि आप कपड़ों में दाग वाग लगाओ तो ब्लीच डाल दो तो उस दाग को वहां से हटा देता है, लेकिन ध्यान करें पूरे कपड़े के कलर को भी थोड़ा धीमा कर देगा, ध्यान दीजिए, क्योंकि ऑक्सीडाइजिंग नेचर का होता है, ठीक है। और ड्राई वॉश वाले से कराइए क्योंकि उनको पता है कि कितना क्लोरीन डालना है। ज्यादा क्लोरीन डालोगे और हरा कपड़ा उजला निकलेगा क्योंकि कलरलेस हो चुका होगा, ठीक है। तो ड्राई वॉश वालों को पता होता है कितना अमाउंट डालना है, वो सिरिंज से डालते हैं एकदम मेजर करके कितना एमएल डालना है, ठीक है। तो ब्लीचिंग एक्शन का मतलब कलर कंपाउंड को कलरलेस बना देगा। और ब्लीचिंग एक्शन क्यों आती है? ऑक्सीडाइजिंग। ऑक्सीडाइजिंग क्यों आता है? Because of the nascent oxygen. और नेसेंट ऑक्सीजन क्यों है? HOCl की वजह से। HOCl क्यों बन रहा है? क्लोरीन वाटर की रिएक्शन हो गई। क्या शानदार एक माइंड मैप बन गया है कि सर ये सब गेम किसका है? नेसेंट ऑक्सीजन का। नेसेंट ऑक्सीजन आया कहां से? HOCl में। HOCl कहां से आया? Moderate oxidising agent. Moderate oxidising agent मतलब ये डिसप्रोपोर्शनेट डिसप्रोप्रिएशन देता है, है ना। ये ऑक्सीडाइज भी करता है और रिड्यूस भी करता है। ऑक्सीडाइज करेगा प्लस वन में, रिड्यूस करेगा माइनस वन में। बोलो क्लियर? एकदम मजेदार बात जब समझ में आ चुकी है तो नेक्स्ट हम लेके चलते हैं आपके पास why chlorine shows bleaching action. अब बताओ, इंटेक्स्ट क्वेश्चन को बोलो कि हम तो वीटी सर से पढ़ते हैं सर, हमारे पास कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है सर, इंटेक्स्ट क्वेश्चन सारे के सारे सॉल्व हो गए, क्या मजा ही आ चुका है क्या। Due to this nascent oxygen, due to this nascent oxygen ये ब्लीचिंग एक्शन शो करता है। Due to this nascent oxygen this shows bleaching action. Due to this nascent oxygen ये ब्लीचिंग एक्शन शो करता है। आगे बढ़ जाए क्या?
क्लोरीन में Cl2 जो है पानी के साथ chlorine water nascent oxygen colour को कलरलेस में कन्वर्ट कर देता है, ब्लीचिंग एक्शन हो जाता है। नेक्स्ट आपके पास आ जाते हैं बच्चों, write the balanced chemical reaction of Cl2 with hot and conc HCl। आप लोग सब लोग बताओगे Cl2 with hot and conc NaOH, base से रिएक्शन कर रहा है, हॉट एंड कॉन्क है। अब मेरे प्यारे बच्चों बता दीजिए कि इसका प्रोडक्ट क्या होगा, इसका प्रोडक्ट क्या होगा। एक मिनट दे दीजिए, बाकी रख दीजिए, ठीक है। तो इन दोनों का प्रोडक्ट आप मुझे बताइए, Cl2 plus NaOH। बस बशर्ते ये ध्यान रखना है कि ये हॉट एंड कॉन्क है, बशर्ते ये ध्यान रखना है कि बच्चों ये हॉट एंड कॉन्क है। क्या सिखाया था आपके गुरु ने, क्या सिखाया आपको? सर गर्म माहौल है, लड़ाई हो सकती है, ज्यादा से ज्यादा ऑक्सीजन लेके प्रोडक्ट बना दीजिए, NaClO3 लेके प्रोडक्ट बना दीजिए। अच्छा जी, NaClO3, इसका ऑक्सीडेशन स्टेट बताओ सर, Na plus one, oxygen तीन ऑक्सीजन माइनस छह, तो क्लोरीन यहां पे प्लस फाइव चला जाएगा, ओके। साथ में देखिएगा Na plus और Cl minus ने NaCl बना दिया, Na plus और Cl minus ने NaCl बना दिया है, Na plus और Cl minus ने, ध्यान दीजिएगा क्लोरीन यहां पे माइनस वन में है और यहां पे Na plus one में, क्लोरीन यहां पे माइनस वन में है और Na plus one में है, तो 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 थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा सर, यही तो प्रोडक्ट है, लेकिन ध्यान दीजिए यहां पे ऑक्सीडेशन हुआ और ध्यान दीजिएगा तो यहां पे रिडक्शन हो रहा है। This is plus five जा रहा है and this is minus one जा रहा है। प्लस फाइव में आपके पास ऑक्सीडेशन होगा और माइनस वन में आपके पास रिडक्शन होगा। प्लस फाइव में आपके पास ऑक्सीडेशन होगा, माइनस वन में बच्चों आपके पास रिडक्शन होगा। एकदम सही है तो बोलिए हाँ। तो सही तो कह रहा है disproportionation justify, yes is this disproportionation, yes yes it is a disprop reaction, बिल्कुल सही बात है। इसमें ऑक्सीडेशन भी है, रिडक्शन भी है, मजा में आ रहा है, कोई दिक्कत भी नहीं आ रही है, सब समझा हुआ लग रहा है। ये रिएक्शन इतना रटा कैसे? ये वीटी सर का मैजिक है। ये गर्म माहौल, लड़ाई माहौल, ये सब सोचना पड़ता है। ये हम लोग बैठ के एकदम मस्त सोचते रहते हैं कि बच्चों को याद कैसे कराएं। Hydrogen chloride, second last compound is hydrogen chloride. एकदम सही है बच्चों, हाइड्रोजन क्लोराइड यहां तक हो चुका है। चलिए अब देखिए, आपको बनाना बच्चे हाइड्रोजन क्लोराइड है, HCl है, ठीक है, आपको बनाना यहां पे HCl है। इसका मतलब हमें क्लोरीन का कोई ना कोई कंपाउंड लेना पड़ेगा, इसका मतलब हमें क्लोरीन का कोई ना कोई कंपाउंड लेना पड़ेगा। तो हम क्लोरीन का सबसे सिंपल कंपाउंड लेते हैं NaCl, हम क्लोरीन का बड़े से सिंपल कंपाउंड ले लेते हैं NaCl, ठीक। नमक, हमने HCl बनाना है, अब हमें क्या चाहिए, Cl तो मिल चुका है, कहीं से भी H plus दे दें, और एसिड से H plus आता है तो हम ले लेते हैं सबसे फेमस एसिड यानी कि H2SO4।
अरे यार बन गया रिएक्शन, मजाक नहीं कर रहा हूं। ये देखो HCl बनाना था तो हमें Cl वाला कोई कंपाउंड लेना पड़ेगा, सबसे फेमस ले लिया है ना Cl। ठीक है सर, अगर मैं एक लो टेम्परेचर लेता हूं 150 डिग्री सेल्सियस, तो फिर केवल एक, एक H plus release होता है और सामने आपके पास बन जाएगा NaHSO4। और अगर मैं हाई टेम्परेचर ले लूं तो दूसरा हाइड्रोजन भी निकल जाता है, दूसरा हाइड्रोजन भी निकल जाएगा। हाई टेम्परेचर है लगभग, एक सेकंड में देख लेता हूं, डेटा याद नहीं रखना आपको भी, लेकिन हाई टेम्परेचर है ऑलमोस्ट अराउंड साढ़े पांच सौ डिग्री सेल्सियस पे, ऑलमोस्ट अराउंड साढ़े पांच सौ डिग्री सेल्सियस पे HCl आपके बनके तैयार हो गया है और H plus यहां से रिलीज हो चुका है और Na2SO4 बनके तैयार हो रहा है। अगर लो टेम्परेचर रखोगे तो केवल एक हाइड्रोजन रिलीज होगा, और अगर हाई टेम्परेचर रिलीज रखोगे वन हाइड्रोजन रिलीज है, और अगर हाई टेम्परेचर रखोगे तो बोथ हाइड्रोजन रिलीज। अगर एक हाइड्रोजन रखोगे तो वन हाइड्रोजन रिलीज, अगर दोनों रख दोगे तो बोथ हाइड्रोजन रिलीज। बिल्कुल सही है। नमक को एसिड डाल दो HCl plus NaHSO4, नमक को वापस एक H डाल दो तो बेटा HCl और Na2SO4 बन जाएगा। ये दोनों HCl का फॉर्मेशन कर चुके हैं, दोनों HCl का फॉर्मेशन कर चुके हैं। बोलो कोई दिक्कत? समझ में आ चुका है? तो HCl आपके सामने जब हो गया, नेक्स्ट आपके स्क्रीन पे आ जाता है HCl की प्रिपरेशन में प्रॉपर्टीज। अगेन प्रॉपर्टीज में it is pungent colour, pungent, pungent and suffocating. Again it is pungent and suffocating, like pungent and suffocating होता है। ये एनसीईआरटी में नहीं दिया बट हमने लिख दिया, ठीक है ना, हायर हायर उसके बुक में मिल जाएगा। पंजेंट एंड सफोकेटिंग हो जाएगा। अब मेरा हाथ दर्द करा, मैं यहां लिख दूं क्या? चलिए पंजेंट एंड सफोकेटिंग हो जाएगा। चलिए दूसरा कि सर पंजेंट और सफोकेटिंग, और दूसरा it is highly soluble in water. दूसरा बच्चे it is highly soluble in water, क्यों? अरे यार HCl आपने देखा होगा, it is highly soluble in water. हाँ भाई लिख रहा हूं, इधर आओ। It is highly soluble in water, ठीक है, it is highly soluble in water. कैसे देखा आपने sir highly soluble in water? ऐसे देखा, HCl को पानी में डाल दो तो क्या होगा, H plus release हो जाएगा, H plus release होके H3O plus और Cl minus बनेगा। H plus release होके H3O plus और Cl minus बनेगा। बोलो हाँ या ना? तीसरा बच्चे, तीसरा करेंगे रिएक्शन विथ अमोनिया। अगर हम HCl को अमोनिया से रिएक्शन कर देते हैं तो क्या होगा? तो बड़ी सिंपली सर अमोनिया की रिएक्शन हम HCl से करा देंगे। देखो NH4 plus बनता हुआ नजर आ रहा है, और NH4 plus और Cl minus, NH4Cl, और इसी की वजह से बेटा व्हाइट फ्यूम्स आता है, इसी की वजह से NH4Cl की वजह से व्हाइट फ्यूम्स आता है।
NH4Cl, इसकी वजह से बेटा व्हाइट फ्यूम्स आता है। प्रॉपर्टीज में pungent and suffocating, highly soluble in water, और अमोनिया से रिएक्शन करके व्हाइट फ्यूम्स निकलता है, उजला उजला कलर का धुआँ निकलता है, उजला कलर का धुआँ निकलेगा। अब आते हैं, आपने कभी सोने चांदी को साफ कराया है कि यार सोना बहुत दिन का हो गया, ये ज्वेलरी चलते हैं इसको नया करा लेते हैं, है ना? तो सोनार के पास ले जाते हो, वो किसी लिक्विड में डुबाता है और निकालता है, साफ हो गया, है ना? बोलता आधे घंटे में आप आओ, हम साफ करके रखते हैं, यही करता है, हाँ, और आप बेवकूफ बन जाते हो। क्यों? आ जाओ। ये जो प्रॉपर्टी है वो उसी की है कि रिएक्शन विद अमोनिया आपने कर लिया ऑलरेडी, NH4Cl white fumes, ठीक है ना, NH4Cl white fumes में यहां आइए, क्या होता है कि तीन मोल HCl, ठीक है ना, और one mole of NH HNO3, three is to one ratio में अगर आप लेते हो तो फिर इसको बोला जाता है एक्वा रेजिया, ठीक है, क्या बोला जाता है? एक्वा रेजिया, ठीक है ना। एक्वा रेजिया ही वो लिक्विड होता है सोनार के पास, एक्वा रेजिया ही वो लिक्विड होता है जिसमें नोबल मेटल्स को डिसॉल्व किया जाता है, ठीक है ना। Dissolves noble metal, dissolves noble metal, कौन सा डिसॉल्व्स नोबल मेटल होता है? डिसॉल्व्स नोबल मेटल कौन सा होता है बच्चे नोबल मेटल? ये हो जाएगा गोल्ड और ये हो जाएगा प्लैटिनम, पीटी, एयू और पीटी, गोल्ड और प्लैटिनम। डिसॉल्व्स नोबल मेटल, तीन मोल HCl, एक मोल HNO3 जब डालोगे तो जो बनेगा वो बनता है आपके पास एक्वारेजिया। एक्वारेजिया में क्या होता है कि जो जितने सोने और नोबल मेटल्स हैं, ठीक है, उसको हम यहां पे पिघलाते हैं, ठीक है। अब देखो इसमें कहानी है, पिघलाते हैं मतलब डिसॉल्व कराते हैं। अब क्या होता है कि जैसे मान लो आपके उस पे लेयर पे थोड़ा डर्ट इंप्योरिटी जम गया, धूल मिट्टी जम गया, तो वो उसका जो शाइनिंग है वो कम हो जाता है। तो क्या करता है वो हीर, वो सोने का लेगा गोल्ड को और उस एक्वारेजिया में डाल दिया। अब एक्वारेजिया क्या करता है, जो ऊपर का लेयर है उसको डिसॉल्व करा लेता है, वो पिघला देता है। आपने सोना दिया था दस ग्राम, उधर से वापस आएगा नौ ग्राम। क्यों? क्योंकि ऊपर वाला लेयर सोनार ने आपका गायब कर दिया होता है। कभी भी सोनार से सोना साफ ना कराइए एक्वारेजिया से, ठीक है। उसको तौल के दीजिए, अगर दस ग्राम है तो दस ग्राम ही मिलना चाहिए, ठीक है। कई बार वो बेवकूफ बनाते हैं, सर उसमें धूल मिट्टी जमा है कुछ ग्राम कम हो जाएगा। नहीं, क्यों कम होगा भाई? धूल मिट्टी का दस ग्राम पांच ग्राम होता है, दो ग्राम होता है, नहीं, धूल मिट्टी तो मिलीग्राम में होते हैं। चलिए, और मिलीग्राम में भी कम नहीं होना चाहिए, ये भी ध्यान रखिए। चलिए, तो इसमें एक्वारेजिया में क्या है कि सर एक्वारेजिया में होता है H plus, बिल्कुल सही है। एक्वारेजिया में है Cl minus, बिल्कुल सही है। एक्वारेजिया में है NO3 minus, क्योंकि H plus हमने ऑलरेडी ले लिया। तो अगर हम गोल्ड में एक्वारेजिया डाल देते हैं, H plus, Cl minus और NO3 minus हमने डाल दिया। सिमिलरली हमने प्लैटिनम में H plus और Cl minus और NO3 minus, basically हमने क्या डाला, ये H plus, Cl minus, NO3 minus, this is nothing but this is aqua regia. अब एक्वारेजिया ये सोने को पिघला लेगा और पिघला के, प्लैटिनम को पिघला के AuCl4 नाम का कंपाउंड बनाएगा, PtCl4 नाम का कंपाउंड बनाएगा।
AuCl4 PtCl4 बनाएगा। अब देखना यहां तक तो मेजॉरिटी लोग कर लेते हैं, लेकिन जो फंसते हैं वो यहां फंसते हैं। अब देखो ये काम करना सही है कि गलत है, शॉर्ट ट्रिक देखना, ये काम करना सुनार सही करता है कि गलत करता है? गलत करता है ना। आपके सोने को वो चुरा रहा है एक तरह से। 10 ग्राम का सोना 9 ग्राम क्यों हुआ? क्योंकि 1 ग्राम अपर लेयर पिघला लेता है वो और बोलता है देखो नया हो गया, समझे? तो इसको सोनार को बोलना है कि नहीं नहीं भाई, no you will not form, ये नहीं होगा, ऐसा ना करो, आप ऐसा ना करो। तो the product जो बनता है साइड प्रोडक्ट वो इंपॉर्टेंट है, एनओ। सोनार को बोलना है नो, ऐसा मत करो, ये एक्वारेजिया इस्तेमाल मत करो। और भाई साहब पानी तो फ्री में मिलता है, पानी कोई नहीं पूछेगा, टेंशन ना लो, ठीक है। बस the side product is also very important. AuCl4 PtCl4 तो बना लिया, बट साथ में NO भी बना कि नहीं बना, यह भी आपको ध्यान रखना है। अच्छा पीटी, कुछ लोग कह रहे हैं सर पीटी का देख लो एक बार, एक सेकेंड, AuCl4, अच्छा पीटी यहां पे, okay there is a change, PtCl6 होता है, है ना, PtCl6 minus two, PtCl6 minus two बनता है, बहुत बढ़िया, अमेजिंग। और कुछ? ठीक है, चलिए अब ऑक्सो एसिड पे आ जाते हैं। AuCl4 minus one आएगा, चलो ठीक है, ये भी चेंज कर लो, AuCl4 minus one आएगा, अब चेंज कर लेते हैं। नेक्स्ट सेकेंड लास्ट टॉपिक आता है अब ऑक्सो एसिड, बड़ा आसान है, ऑक्सो एसिड्स ऑफ हैलोजन, ये वेरी इंपॉर्टेंट में डाल लीजिए, वेरी इंपॉर्टेंट में डाल लीजिए, एक्वारेजिया वाला, ठीक। चलिए सेकेंड लास्ट टॉपिक आपका आएगा, that is oxo acid of halogen. तो देखिए फ्लोरीन का ऑक्सो एसिड हमें पढ़ना है, क्लोरीन का ऑक्सो एसिड हमें पढ़ना है, ब्रोमीन का ऑक्सो एसिड हमें पढ़ना है, आयोडीन का ऑक्सो एसिड हमें पढ़ना है। हम सबको पता है कि ऑड ऑक्सीडेशन स्टेट होते हैं, मतलब प्लस वन में भी ये बनाएगा ऑक्सो एसिड, प्लस थ्री में ऑक्सो एसिड बनेगा, प्लस फाइव में ऑक्सो एसिड बनेगा एंड प्लस सेवन में ऑक्सो एसिड बनेगा। अब केवल दो लाइन बोलते ही पूरा ऑक्सो एसिड कंप्लीट। पहला लाइन आपको पता है कि सर केवल और केवल HOF बनता है, फ्लोरीन प्लस वन में केवल एक कंपाउंड बनाता है HOF, hydrofluoric acid, हम ऑलरेडी देख चुके हैं। मजा आ गया सर। और क्लोरीन ही है, अच्छा फ्लोरीन बाकी किसी में नहीं बनाएगा, ना प्लस वन ना प्लस थ्री ना प्लस वन ना plus three plus five plus seven, बाकी नहीं बनाएगा। और इकलौता क्लोरीन है जो प्लस थ्री में बनाता है, इकलौता क्लोरीन है जो प्लस थ्री में बनाता है, बाकी ब्रोमीन प्लस थ्री में नहीं बनाएगा, आयोडीन प्लस थ्री में नहीं बनाएगा, बाकी खत्म। क्या बोला मैंने? केवल दो लाइन में पूरा ऑक्सो एसिड खत्म, सारा बनाता है ऑड वाला, plus one plus three plus five plus seven, बहुत अच्छा सर। दूसरा फ्लोरीन का केवल एक, फ्लोरीन का पॉजिटिव में देखो ना, प्लस थ्री तो सोच भी नहीं सकते, प्लस फाइव सोच भी नहीं सकते, प्लस सेवन सोच भी नहीं सकते फ्लोरीन। फ्लोरीन प्लस वन बनाता है H O F, only one, one side पे। चलो क्लोरीन ही इकलौता प्लस थ्री बनाता है, बाकी कोई नहीं बना पा रहा है।
बाकी हर जगह हर कुछ बनेगा, मतलब HOCl भी बनेगा, बाकी HOBr भी बनेगा, बाकी HOI भी बनेगा। कितना आसान हो गया सर। सर बाकी हर चीज HClO4, HClO5 है ना, अ, HClO3, HClO2, H, HClO3 होगा क्या, अ, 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 HClO2 होगा यहाँ पे, HClO2, HClO3, HClO4, HClO2, HClO3, HClO4, ठीक है, 4 3 2। यहां पे आ जाइए, HBrO3 plus five बन गया, HBrO4 plus seven बन गया, ठीक है, HiO3 आपके पास बन गया प्लस फाइव, HiO4 आपके पास बन गया प्लस सेवन। एकदम समझ में आ रहा है, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। तो ऑक्सो एसिड आपका एक लाइन में कैसे कंप्लीट, एक दो लाइन में कैसे कंप्लीट हो गया? फ्लोरीन केवल और केवल HOF बनाता है और only chlorine forms oxo acid in plus three. Now ध्यान दीजिए, नाउ इसको याद करने का तरीका है सर, ये होता है पर, इसको बोलते हैं हम इक, इसको बोलते हैं हम अस और इसको बोलते हैं हम हाइपो। क्या मतलब है सर? पर इक अस हाइपो, पर इक अस हाइपो। अब ये होता है बेटा हैलस एसिड। क्या होता है? हैलस एसिड, ठीक है। यहां पे आ जाओ, this is nothing but this is halic acid. यहां पे आ जाओ, this is nothing but this is halic acid. ये क्या है आपके सामने? This is nothing but this is perhalic acid. ये क्या है sir? This is hypohalous acid. ये हाइपोहैलस एसिड। क्या बोला मैंने? अस एसिड इक एसिड तो क्लियर है, इससे ऊपर, इससे मतलब इससे कम हाइपो और इससे भी ज्यादा परहैलिक, पर हाइपोहैलस परहैलिक, बोल को सिम-, बिल्कुल सिंपल है, कोई दिक्कत नहीं है। तो हाइपोहैलस हो गया, हैलस हो गया, हैलिक हो गया, परहैलिक हो गया, ऑक्सो एसिड ऑफ हैलोजन आपके सामने स्क्रीन पे रहा। ऑक्सो एसिड ऑफ हैलोजन आपकी स्क्रीन पे हो गया है। नेक्स्ट अब हम चलते हैं बच्चों कहां पे, तो अपने लास्ट टॉपिक पे, यानी कि inter halogen compound. Last topic यानी कि इंटर हैलोजन कंपाउंड, गौर से देखिएगा। बिगर हैलोजन क्या होता है, या फिर हाँ, bigger halogen forms, bigger halogen, inter halogen क्या होता है? Bigger halogen forms bond with a smaller halogen, bigger halogen forms bond with a smaller halogen, मतलब जो बड़े वाले हैलोजन हैं वो छोटे वाले हैलोजन से बॉन्ड बनाते हैं। Bigger halogen forms bond with a smaller halogen, कितना सिंपल काम। ये क्या क्या बनेगा sir? Again x x dash में बनेगा, अगेन थ्री में बनेगा x x dash three, again बेटा जैसे ऑक्सो एसिड था वैसा बनेगा, अगेन बच्चे एक्स एक्स डैश सेवन बनेगा, ठीक है ना। Where X is equal to big halogen, bigger halogen, जो एक्स है वो आपका बड़ा वाला हैलोजन है और जो एक्स डैश है बच्चे वो आपका हो जाएगा स्मॉलर हैलोजन। तो बिगर हैलोजन हो गया और एक्स डैश हो गया आपके पास स्मॉलर हैलोजन। बिगर हैलोजन हो गया, एक्स डैश हो गया आपके पास स्मॉलर हैलोजन, एकदम सही है। Bigger halogen forms bond with a smaller halogen, bigger halogen forms bond with a smaller halogen, बिल्कुल ठीक है।
जैसे एग्जाम्पल पे दे देता हूं, जो क्लोरीन है बच्चे वो F2 के साथ क्या बनाएगा? जो क्लोरीन है अगर मैं F2 access में कर दूं, ठीक है ना, यहां पे इक्वल वॉल्यूम, इक्वल वॉल्यूम में दे देता हूं तो क्या बनेगा? पहला वाले में इक्वल वॉल्यूम में दे देंगे क्या बनेगा? अगर यहां पे F2 access में दे देंगे तो क्या बनेगा? दूसरी बात बेटा, I2 को अगर मैं I2 की रिएक्शन अगर मैं किससे करा रहा हूं? Br से। एक सेकेंड, I2 की रिएक्शन अगर मैं बेटा किससे करा रहा हूं? Cl से, ठीक है। I2 की रिएक्शन अगर मैं Cl2 से करा रहा हूं, अगर ये इक्विमोलर कर रहा हूं, बहुत अच्छी बात। दूसरी बात, अगर मैं I2 की रिएक्शन Cl2 से एक्सेस में करा रहा हूं तो क्या होगा? आइए समझते हैं एक एक करके बात को। आइए, Cl2 plus F2 बेटा क्या बनेगा आपके पास? ClF, twice ClF, equal volume है, कोई दिक्कत नहीं है। सर यहां पे अगर मैंने फ्लोरीन बढ़ा दिया तो बेटा ClF3 बन जाएगा, मजेदार। I2 plus Cl में क्या बन जाएगा? ट्वाइस ICl, बहुत बढ़िया। और I2 plus Cl2 में क्या बनेगा? ICl3, मजा ही आ गया, ICl3। हाँ यार, इक्वल वॉल्यूम में बना रहे हो या इक्विमोल इक्वल है तो बेटा वन वन बनेगा, और एक्सेस में करने पे ये बन जाएगा। There is a slight change in bromine and iodine. There is a slight change in bromine and iodine. एक second, there is a slight change in bromine and iodine. अगले पेज पे लिख देते हैं, there is a slight change in bromine and iodine कि Br2 को अगर आप किससे करा रहे हो? F2 से, तो क्या बनेगा? और Br2 को F2 से अगर आप इक्वल ले रहा हूं तो सबसे पहले बेटा आपके पास BrF3 बनता है, और अगर आप एक्सेस कर दोगे तो बनेगा आपके पास BrF5। खत्म, इंटर हेलोजन आपके पास फिनिश हो गया। एनसीईआरटी में इससे ज्यादा रिएक्शंस इंटर हेलोजन के नहीं है। Last is hydrolysis of inter halogen. ठीक है, थोड़ी देर और पेशेंस रखिए, बहुत लोगों का पेशेंस में नहीं, मुझे पता नहीं होता है, मेजॉरिटी लोग आते हैं, देखते हैं, चले जाते हैं, ठीक है। बट हमारे पास सक्सेसफुल वही होगा बच्चे जिसके पास पेशेंस होगा, जो बैठ पाएगा, क्योंकि आप डॉक्टर बनोगे। आप सोचो आपके पढ़ाई में अगर पांच मिनट नहीं बन रहा है तो ऑपरेशन में पांच मिनट कैसे मन लगेगा? तो चेक एग्जाम में क्या होता है, पेशेंस, कौन लंबे समय तक मन को शांत रख के काम कर पा रहा है। अब मान लो डॉक्टर बने हुए हो, मन कर रहा है रील देख लें, तो पेशेंट तो गया है ना, पेशेंट भी फिर रील बना देगा आपकी पेशेंट के वो घर वाले, ठीक है। आपका क्या मन किया कि सर नहीं नहीं ये काम करते हैं हम ना आ, कुछ मैगी खा लेते हैं फिर पढ़ेंगे फिर ऑपरेशन करेंगे, तो पेशेंट आपका मैगी बना देगा, ये भी ध्यान रखना, पेशेंट आपको मैगी बना देगा। अब आते हैं हाइड्रोलिसिस।
ये प्रिपरेशन किसका है? हाइड्रोलिसिस है बेटा, लास्ट रिएक्शन है ना, हाइड्रोलिसिस। अच्छा प्रिपरेशन उसमें लिखना था, कोई बात नहीं। हाइड्रोलिसिस आपके पास आएगा अगर आपने एक्स एक्स डैश का हाइड्रोलिसिस किया, एक्स एक्स डैश थ्री का हाइड्रोलिसिस किया, एक्स एक्स डैश फाइव का हाइड्रोलिसिस किया, एक्स एक्स डैश सेवन का हाइड्रोलिसिस किया। अब कई लोगों का इसमें होगा कि सर कलर एक बार देख लेना, कलर बता देना। बेटा इसके कलर बहुत रेयर चांस है पूछे जाने के, बट एनसीईआरटी में रिस्क नहीं लेना, एक बार आप एनसीईआरटी में देख लीजिएगा, टेबल दिया हुआ है, ठीक है। चलिए, प्लस वाटर हाइड्रोलिसिस में क्या बनेगा, प्लस वाटर हाइड्रोलिसिस में क्या बनेगा, प्लस वाटर बच्चे हाइड्रोलिसिस में क्या बनेगा, प्लस वाटर बच्चे हाइड्रोलिसिस में क्या बनेगा। आइए, बनता क्या है सर, जो स्मॉलर हेलोजन है वो ये बना लेता है, ठीक है ना, स्मॉलर हेलोजन एच एक्स बना लेता है। A smaller halogen forms, a smaller halogen forms hydrogen halide and larger halogen forms HOX. A smaller halogen forms HOX, HOX and HOX. अब देखिए हमने ऑलरेडी एक कम्युनिकेशन किया हुआ है कि X जो है वो बिग हेलोजन है, X जो है वो बिगर हेलोजन है, X जो है वो बिगर हेलोजन है, X डैश जो है वो स्मॉलर हेलोजन है, X जो है वो बिगर हेलोजन है, X डैश जो है स्मॉलर हेलोजन है। अब देखना ये जो स्मॉलर हेलोजन है X डैश वाले वो HX बनाते हैं। A smaller halogen, a smaller halogen forms acid, इसको लिख भी लीजिए। A smaller halogen जो छोटा वाला हेलोजन है, जैसे ICl में Cl, a smaller halogen forms acid, ठीक है, X डैश जो है वो एसिड बनाएगा, HCl, HBr, HI, HF, ठीक है। चलिए नाउ अब ये जो होता है इसको हम बोलते हैं हेलिक एसिड। क्या बोलते हैं? हेलिक एसिड। हेलिक एसिड ही बोलते हैं ना, halide, not halic acid, halide, थोड़ा सा हेलाइट। अब लास्ट में बेटा पूरा जाके ना एनर्जी खत्म हो जाती है, बट अब लास्ट ही है, लिख लीजिए, ये हेलाइट है बट्टी बच्चे, ये हेलेट है, है ना, ये हेलाइट है, ये हेलेट है, ये पर हेलेट है और ये हाइपोहेलाइट है, पर हेलेट है और बच्चे ये हाइपोहेलाइट है, हाइपोहेलाइट है, एकदम ठीक है क्या? एक सेकंड रुको यार, बार बार ना वायर पैर में फंस जा रहा है, ठीक है। Thank you, all the best, bye bye. मेहनत करते रहिए, बहुत अच्छे से पढ़ते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए, ठीक है। और halogen family आज खत्म हुआ, फिर इसी तरह ऑक्सीजन खत्म होगा, इसी तरह नाइट्रोजन खत्म होगा, ठीक है। Thank you so much, all the best. हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और एक बिग स्माइल के साथ हम सब लोग अलविदा कहते हैं। Thank you so much, all the best, bye.